हेलो जी, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। बच्चों आज से नया अध्याय स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। मेरा नाम है पार्थ, मैं आपको पढ़ाता हूं बायोलॉजी। तो बेटा जी अगर नीट की दृष्टि से देखें तो इस चैप्टर से एक या मैक्सिमम दो प्रश्न आए हुए हैं नीट के एग्जाम में। बहुत छोटा चैप्टर है, ज्यादा बड़ा है नहीं। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। देखिए आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, सूक्ष्म जीव देखेंगे, थोड़ी सी बात करेंगे सूक्ष्म जीवों की। फिर आपने पिछले अध्याय में देखा होगा मानव स्वास्थ्य और रोग, यानी पिछले अध्याय में कहीं ना कहीं हम लोगों ने बात करी थी कि सूक्ष्म जीवों से रोग होते हैं, और इस अध्याय में हम बात करने वाले हैं कि सूक्ष्म जीवों से फायदा भी होता है। तो हम घरेलू उत्पाद में क्या-क्या बना सकते हैं सूक्ष्म जीवों का सहायता लेकर, हम उद्योगों में क्या ऐसे उत्पाद बना सकते हैं सूक्ष्म जीवों का सहायता लेकर। तो ये सारी चीजें आज हम देखने वाले हैं और लास्ट में आएगा आपका क्विज। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। हम बात करने वाले हैं किसके, सूक्ष्म जीवों के बारे में। देखिए हालांकि ये बात हमारी 11वीं कक्षा से स्टार्ट हो जाती है कि सूक्ष्म जीव क्या होते हैं। ऐसे जीव जो हमें नग्न आंखों से तो दिखाई नहीं देते हैं, हमें सूक्ष्मदर्शी की यानी माइक्रोस्कोप की सहायता लेनी पड़ती है उनको देखने के लिए। तो सिंपली हम उनको क्या बोलते हैं, सूक्ष्म जीव बोलते हैं। ठीक है, अब सर ये सूक्ष्म जीव कौन-कौन से जगत में आते हैं, कहां-कहां पर मिलते हैं? अगर आपसे कोई पूछे सूक्ष्म जीव कहां मिलते हैं तो आप बताएंगे सर हवा में भी है, पानी में भी है, स्थल में भी है, यानी सार्वभौमिक होते हैं, हर जगह मिलते हैं। सार्वभौमिक का मतलब यूनिवर्सल, यानी हर जगह ये मिलते हैं, हवा में भी, जल में भी, पानी में भी। ठीक है, इनफैक्ट बहुत ही प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मिलते हैं। जैसे गीजर होता है, गीजर जहां पर पानी गर्म करते हैं, हमारे घरों में होता है ना गीजर, जहां पर 100 डिग्री तक तापमान पहुंच जाता है, वहां पर भी मिल सकते हैं। बर्फ की जो चट्टाने जो होती हैं उनके अंदर, बिल्कुल बर्फ के अंदर तक मिल सकते हैं सूक्ष्म जीव, यानी बहुत ही ज्यादा प्रतिकूल परिस्थितियों में मिल सकते हैं। कौन? सूक्ष्म जीव। अब सर होते कौन कौन से हैं सूक्ष्म जीव, कौन कौन से जगत में रखा गया है? आप अच्छे तरीके से जानते हैं 11वीं कक्षा में, हालांकि अभी स्टार्ट नहीं हुई है, 11वीं कक्षा में एक चैप्टर है जीव जगत का वर्गीकरण, है ना, जहां पर एक वैज्ञानिक का नाम आप बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे, आर एच विटेकर, सुना होगा, जिसने 5 जगत प्रणाली दी थी, याद करिए, जिन्होंने संपूर्ण जीवों को, जितने भी जीव हैं उनको 5 जगत में बांटा था। कौन कौन से? मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक यानी फंजाई, प्लांटे यानी पादप, एनिमेलिया यानी जंतु यानी प्राणी। ठीक है, तो ये 5 जगत में बांटा था किसने? आर एच विटेकर ने सभी जीवों को। अब इन 5 जगत में से पर्टिकुलरली 3 जगत में सूक्ष्म जीवों को रखा गया है। कौन कौन सा? मोनेरा, जिसमें किसको रखा जाता है? जीवाणु को, बैक्टीरिया को, है ना, नील हरित शैवाल को, जिसको हम ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, माइकोप्लाज्मा। 3 प्रकार के जीव हैं, कौन कौन? वापस से बता रहा हूं, जीवाणु यानी बैक्टीरिया, ठीक है, नील हरित शैवाल, ब्लू ग्रीन एल्गी और माइकोप्लाज्मा। ये सूक्ष्म जीव हैं, प्रोकैरियोट्स हैं, एकल कोशिकीय होते हैं, मोनेरा जगत में आते हैं। ठीक है, दूसरा प्रोटिस्टा जगत, कौन सा जगत? सेकंड कौन सा है? प्रोटिस्टा जगत। प्रोटिस्टा जगत जो होता है, होते एकल कोशिकीय लेकिन यूकैरियोट्स होते हैं। जैसे आपके नाम अगर आपने सुना हो, डायटम्स, डाइनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनोइड्स, अवपंक कवक, प्रोटोजोआ, ये सारे के सारे भी क्या हैं? सूक्ष्म जीव हैं, नग्न आंखों से नहीं दिखाई देते। और कवक। तो तीन मुख्य श्रेणी कौन कौन? जीवाणु बोल देता हूं, प्रोटिस्टा जगत बोल देता हूं और कवक बोल देता हूं। ये मुख्य रूप से क्या है? आपके सूक्ष्म जीव हैं। उसके अलावा, उसके अलावा आपके जो वायरस जो होते हैं, विषाणु जिनको हम बोलते हैं, जो फेमसली आप जानते ही होंगे, अब तो हर बच्चा बच्चा जानता होगा कोरोना वायरस है ना, तो विषाणुओं को भी सूक्ष्म जीवों की श्रेणी में रखा गया है। तो कुल मिलाकर कौन कौन आते हैं सूक्ष्म जीवों में, ये मैंने आपको बता दिया है। एक बार लिख देता हूं मैं यहां पर, जीवाणु जो मोनेरा जगत में आते हैं, कौन से जगत में? मोनेरा किंगडम जो है, मोनेरा जगत जो है उसमें रखा जाता है जीवाणु को। प्रोटेस्टेंट्स, प्रोटेस्टा, ये संपूर्ण जगत, ठीक है, मोनेरा जगत, प्रोटिस्टा जगत, ठीक है, और कवक, और साथ साथ विषाणु, इनको हम मानते हैं क्या? सूक्ष्म जीवों की श्रेणियों में रखते हैं इनको, जिनको हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते, एक एक कोशिका को, ठीक है, सिंपल सा था। अब कुछ उदाहरण हमारी बुक में दे रखे हैं एनसीईआरटी में, देखिएगा, कुछ बता रखे हैं। देखिए यहां पर कुछ बैक्टीरिया का उदाहरण दे रखा है, ऐसे बैक्टीरिया जो छड़ आकृति में मिलते हैं, इस तरीके से, इस तरीके की आकृति जो होती है उसको हम बोलते हैं छड़ाकार आकृति, छड़ आकृति, रॉड शेप, लिखा भी हुआ है रॉड शेप, छड़ आकृति, ठीक है। कुछ आपके गोलाकार आकृति के भी होते हैं, ये, ये छड़ आकृति है, ठीक है, ये गोलाकार आकृति है। गोलाकार को हम बोलते हैं कोकस, क्या बोलते हैं? कोकस, ठीक है, या सिंपल गोलाकार आकृति बोल दीजिए, या कोकस बोला जाता है। इनको बोला जाता है बेसिलस, इनको बोला जाता है कोकस, ठीक है। कुछ आपके, कुछ आपके ऐसे भी बैक्टीरिया होते हैं जिनपे फ्लैजिला मिलता है, फ्लैजिला यानी कशाभिका, ठीक है। तो कुछ ऐसे होते हैं जो चलायमान होते हैं, चल सकते हैं, पानी में तैर सकते हैं, क्यों? क्योंकि उनके पास चलायमान संरचना होती है जिसका नाम होता है कशाभिका। कुछ अचल भी होते हैं जैसे बेसिलस, जैसे कोकस, इनके पास नहीं होता है फ्लैजिला, यानी ये अचल होते हैं। यानी कुल मिलाकर बैक्टीरिया की बात कर रखी है, ये हम उस चैप्टर में पढ़ेंगे बैक्टीरिया के आकार, ठीक है। चार मुख्य आकार होते हैं, रॉड शेप होते हैं, छड़ आकृति होती है, गोलाकार कोकस होता है, विब्रियो होता है, विब्रियो यानी कोशाकार होता है जो कॉमा आकृति के होते हैं, स्पाइरल होता है इस तरीके से, ठीक है, स्पाइरल शेप में भी होते हैं। तो चार मुख्य आकृतियां होती हैं, कौन कौन सी? छड़ाकार, गोलाकार, कोशाकार और स्पाइरल आकृति। और कईयों में कशाभिका मिलती है, कईयों में नहीं मिलती है। कशाभिका गमन के लिए उत्तरदायी होती है, चलने के लिए, ठीक है। इसके अलावा कुछ वायरस के उदाहरण दे रखे हैं, जैसे यहां पर यह दे रखा है बेटा जी आपका बैक्टीरियोफेज, जीवाणु भोजी। जीवाणु भोजी एक ऐसा वायरस, आप बोलेंगे जीवाणु भोजी जीवाणु होता है क्या? नहीं, ये एक वायरस है, ये एक विषाणु है। एक ऐसा विषाणु जो अटैक करता है, किस पर अटैक करता है? जीवाणु पर। एक ऐसा विषाणु जो अटैक करता है, संक्रामित करता है, किसको? जीवाणु को। तो जीवाणु का भोजन, जीवाणु को भोजन की तरह उपयोग में लेने वाला विषाणु क्या कहलाता है? जीवाणु भोजी। ये इस तरीके से ये एडिनो वायरस होता है, एडिनो वायरस। ये आपका बेटा तंबाकू मोजेक वायरस है, सबसे पहला जो वायरस खोजा गया था। ये सब पढ़ेंगे उस चैप्टर में जहां पर वायरस की बात करेंगे। तंबाकू mosaic virus, tobacco mosaic virus, सबसे पहला जो वायरस खोजा गया था यही था, बेजरनिक्स ने खोजा था। ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे वहां पर, वायरस के बारे में पढ़ेंगे। ग्यारहवीं कक्षा का जो दूसरा अध्याय है उसमें हम देखेंगे इन सब के बारे में, ठीक है। चले, तो ये सारे थे सूक्ष्म जीवों की श्रेणियों में आने वाले जीव। कौन कौन से मैंने आपको बता दिए। जीवाणु मोनेरा जगत, प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत ही आते हैं, कवक, फंजाई और विषाणु वायरस। इन सबको हमने रखा है सूक्ष्म जीवों की श्रेणी में, जो आंखों से तो दिखते नहीं है, है ना। अब इनमें से अधिकतर हमारे लिए रोग भी उत्पन्न करते हैं, ये ज्यादातर जीवाणु हमारे अंदर रोग भी उत्पन्न करते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हम रोगों की बात नहीं करने वाले हैं। इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं कि कैसे सूक्ष्मजीव हमारे लिए लाभदायक है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले जो यहां पर, अच्छा एक और चीज यहां पर एक डायग्राम और दे रखा है यहां पर, किस चीज का? देखिए ये होती है पेट्री डिश। आप लोगों ने अगर स्कूल में इतनी सी कांच की एक गोल सी एक संरचना होती है, पेट्री डिश बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर मैंने माध्यम रख दिया, क्या रख दिया? आप बोलेंगे क्या रख दिया सर? पोषणीय माध्यम, पोषण रख दिया, पोषणीय माध्यम रख दिया, ठीक है। मान लेते हैं कोई घोल रख दिया, चीनी का घोल रख दिया है यहां पर, ठीक। अब जरा सोचिए मैंने क्या बोला, सूक्ष्मजीव हर जगह है, वायु में है, जल में है और आपके स्थल पर है। अब मान ले मैंने पेट्री डिश अपनी लैब में रख दी, ठीक है, और इस पेट्री डिश में मैंने कुछ दिनों बाद देखा कि भैया यहां पर ना सूक्ष्म पर्टिकुलरली जो बैक्टीरिया है उसकी कॉलोनी बन रही है, बहुत सारे बैक्टीरिया एकत्रित हो गए हैं। क्यों हो गए हैं सर? न्यूट्रिशन मिल रहा है, पोषण मिल रहा है। तो इस तरीके से पेट्री डिश पर, ये जो पेट्री डिश कांच की होती है, इस पर हम जीवाणुओं की या कवक की वृद्धि करा सकते हैं। पोषणीय माध्यम रख के हम यहां पर कॉलोनी बना सकते हैं।
अब आप बोलेंगे सर कॉलोनी क्या होता है? मेरे भाई जहां पर कई सारे लोग एक साथ एकत्रित होते हैं उसको हम कॉलोनी बोलते हैं। तो यहां पर किसकी कॉलोनी थी? सर बैक्टीरिया की कॉलोनी बना दी हमने यहां पर। मैंने कहा ठीक है, बहुत सिंपल, कोई प्रश्न तो बन नहीं रहा है यहां पर, है ना। उसी प्रकार यहां पर कवक की कॉलोनी बना सकते हैं। तो कुल मिलाकर हम इस तरीके से विषाणु जीवाणुओं की वृद्धि करा सकते हैं और कवक की वृद्धि करा सकते हैं, पोषणीय माध्यम दे देते हैं जहां पर ये वृद्धि करते हैं सूक्ष्म जीव। डन। अब हम बात करने वाले हैं यहां पर कि भैया जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनका उपयोग क्या है हमारे लिए। भैया चैप्टर तो यही है ना कि सूक्ष्म जीवों का हम उपयोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हम उपयोग देखेंगे वो देखेंगे हमारे घरेलू उत्पादों में, हाउस होल्ड्स में, जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, हाउस होल्ड्स में उपयोग। हाउस होल्ड्स का मतलब हमारे घर में क्या हम सूक्ष्म जीवों का उपयोग ले सकते हैं। अब देखिए यहां पर कुछ चीज दिख रही होगी, आप बोलेंगे सर ये तो चीज है, पनीर भी बनाई जाती है, इडली डोसा, यानी कुल मिलाकर आज ना हम पूरा खाने पीने की बात करने वाले हैं, ठीक है। आइए सबसे पहले घरेलू उत्पाद में हम जो चीज बनाने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सिंपल सा प्रश्न बनता है नीट में। सबसे पहली चीज है कर्ड यानी दही। किसकी बात करने वाले हैं बच्चों हम यहां पर? दही की बात करने वाले हैं। कर्ड यानी दही की बात करते हैं। दही तो सबने खाई है, कोई ऐसा छूट गया आप में से जिसने कभी दही ना खाई हो? सभी ने खाई, ऑलमोस्ट सभी बच्चे, सभी लोग दही तो खाते ही हैं, है ना। दही क्या हमारे लिए लाभदायक है? बहुत ज्यादा। वैसे तो हमारा एक पड़ोसी देश है जिससे हमारी दुश्मनी बहुत ज्यादा है, पाकिस्तान, लेकिन मैं आपको एक चीज बताता हूं, पाकिस्तान का बहुत ही विश्व प्रसिद्ध एक डॉक्टर है, डॉक्टर हफीज, नाम में भी उनके हफीज है, डॉक्टर हफीज हैं, और इंडिया के नहीं पूरे वर्ल्ड के, मैं बता रहा हूं, सॉरी पाकिस्तान के नहीं पूरे वर्ल्ड के बहुत ही प्रसिद्ध डॉक्टर है। उनका एक दिन मैं इंटरव्यू देख रहा था और वो बोल रहे थे कि अगर आपको अपनी आयु को बढ़ाना है ना तो रोज एक कटोरी दही खाया करें। क्यों? क्योंकि देखिए ज्यादातर रोग जो होते हैं, ज्यादातर बीमारियां जो होती है वो हमारे पाचन तंत्र से लगती है, पाचन तंत्र से, जो भी हम भोजन खाते हैं उससे, है ना, तला भुना इस तरीके का जो भोजन खाते हैं उसी से ज्यादातर बीमारियां लगती है। वो बोलते हैं कि अगर आप रोज एक कटोरी, एक कटोरी अगर दही खाएंगे ना तो आपका पाचन तंत्र स्वस्थ रहेगा, आपको बीमारी लगने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, आपकी आयु बढ़, भाई रोग नहीं होएंगे तो सीधी सी बात है आयु बढ़ेगी, रोग होएंगे तो आयु कम हो जाएगी ना। सीधा सीधा उन्होंने बोला कि भैया रोज एक कटोरी दही खाया करें। तो कुल मिलाकर बात करें कि दही जो है पोषण के आधार पर क्या बहुत लाभदायक है? यस। अब कैसे कैसे लाभदायक है, दही बनाई कैसे जाती है? देखिए दही कैसे बनाई जाती है, एक सिंपल सी चीज मैं आपसे पूछूं, आप अपने घर पे दही कैसे बनाते हैं? मैं देखो अपने घर पर दही कैसे बनाता हूं।
मेरी मम्मी जो है, जब मैं छोटा था, मेरे को अच्छे से याद है, मेरी मम्मी जो है बोलती थी जा पड़ोसी से ना थोड़ा सा जामन ले आ। अब आप बोलेंगे सर ये जामन क्या होता है? अलग अलग जगह पर अलग अलग बोला जाता है। कई जगह बोला जाता है खट्टा ले आ, कई जगह बोला जाता है जामन ले आ, कई जगह बोला जाता है पड़ोसी से थोड़ी सी दही ले आ, है ना। तो मैं क्या करता था, मैं पड़ोसी के घर जाता था, कूद के उनके घर में जाता था और बोलता था आंटी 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 थोड़ी सी दही दे दो। वो क्या करती थी, उनके दही जमा रहता है, वो थोड़ी सी दही निकालकर मुझे दे देती थी एक कटोरी में। मैं जाता था, घर पर जाता था, मम्मी क्या करती थी, गरम गरम दूध में वो दही डाल देती थी और फिर अगले दिन दही बन जाती थी। तो आखिर ऐसा था क्या? तो कुल मिलाकर होता क्या, ये तो देखिए, ये तो घर पर हुआ। उद्योगों में भी क्या करते हैं, दही बनाते हैं। भाई आप जरा सोचिए, उद्योगों में भी दही बनने लगी, अमूल की दही आती है, मदर डेयरी की दही आती है, कई सारी कंपनीज अब तो दही देने लग गई है ना। तो कुल मिलाकर ये दही बनाई कैसे जाती है? तो दूध को फाड़ा जाता है, या मैं बोलूंगा दूध के अंदर, दूध के अंदर क्या डाला जाता है, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। क्या? लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, LAB बोला जाता है, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, ठीक है, दूध में डाल दिया जाता है, ठीक है, और ये उसे दही में परिवर्तित करता है, ठीक है। अब ये करता क्या है, ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया करता क्या है, ये जो दूध जो होता है ना, दूध जो होता है उसमें प्रोटीन होता है। क्या होता है? प्रोटीन होता है। उसको क्या कर देता है, स्कंदित कर देता है, उसको उसका थक्का जमा देता है। आप बोलेंगे सर समझ में नहीं आया। देख मेरे भाई, देख, जैसे तुम्हारा रक्त होता है ना, रक्त अगर कट लग जाता है तो कट लगने के बाद में रक्त निकलता है, थोड़ी देर बाद नहीं, स्कंदित हो जाता है, थक्का जम जाता है, रुक जाता है, एकत्रित हो जाता है रक्त, वहां पर क्लॉट बन जाता है। उसी तरीके से दूध पतला होता है लेकिन दही गाढ़ी होती है, होता है ना, दूध पतला दही गाढ़ी है। तो दूध में जब ये बैक्टीरिया डाले जाते हैं तो ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, दूध में जो प्रोटीन होते हैं ना, उन प्रोटीन को एकत्रित कर देते हैं, जिससे दही गाढ़ी, जिससे दही बनती है और वो गाढ़ापन आ जाता है। तो कुल मिलाकर ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया क्या करते हैं, ये दूध में दही का स्कंदन कर देते हैं। स्कंदन का मतलब, स्कंदन का मतलब एकत्रित कर देते हैं प्रोटीन्स को, ठीक है, जिससे क्या हो जाता है, दही बन जाती है। और विटामिन बी ट्वेल्व, मेरे भाई याद रखना, कौन, विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा जो होती है वो बढ़ जाती है। इस स्कंदन से, इस स्कंदन से विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा बढ़ जाती है। और ये बढ़ाने के लिए उत्तरदायी कौन होते हैं, यही लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। तो सोचो, मैं एक लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया हूं, मैं दूध में गया और मैंने क्या किया, प्रोटीन को एक जगह एकत्रित कर दिया और विटामिन बी ट्वेल्व उत्पन्न कर दिया उसके अंदर। मैं थोड़ा बहुत पाचन करूंगा, मैं यानी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया आंशिक रूप से थोड़ा बहुत पाचन करूंगा, और जब मैं पाचन करूंगा, कौन, मैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया दूध में, तो मैं vitamin B twelve, sorry vitamin B twelve जो है वो निकालूंगा। जिनको अभी भी समझ में नहीं आ रहा, फिर से सुन, ध्यान से सुन। मैं हूं बैक्टीरिया, कौन, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। मुझे डाला गया किसमें, दूध में।
मैं गया दूध में जाकर मैंने प्रोटीन को इकट्ठा किया, एकत्रित करता जा रहा हूं जिससे गाढ़ापन आएगा, और साथ ही साथ प्रोटीन का थोड़ा बहुत पाचन कर देता हूं जिससे विटामिन बी ट्वेल्व निकालूंगा मैं। तो दही में क्या आ गया? विटामिन बी ट्वेल्व की भारी मात्रा आ गई है, मतलब विटामिन बी ट्वेल्व आ गया है, प्रोटीन एक जगह एकत्रित हो गया और हल्की सी खटास भी आ जाती है, किसमें? इसी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के कारण, ठीक है। अब इससे क्या होता है, अब जरा सोचिए, अब जो दही आप खा रहे हैं उस दही में क्या है? खटास है। उस दही में क्या है? कहीं ना कहीं विटामिन बी ट्वेल्व है। उस दही में क्या है? प्रोटीन भर भर के हैं, स्कंदित हो गए। उस दही में क्या है? ये बैक्टीरिया भी। अब जरा सोचिए, ये दही जब आपके अंदर जाएगी तो आपको क्या क्या मिल गया? विटामिन बी ट्वेल्व मिल गया, आपको प्रोटीन मिल गए हैं, और साथ साथ आपके अंदर क्या ये बैक्टीरिया नहीं जा रहे? जा रहे हैं सर, ये तो बैक्टीरिया हमारे अंदर जा रहे हैं तो ये नुकसान पहुंचाएंगे। ना ना ना, ये नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, ये फायदा करेंगे। कैसे फायदा करेंगे? ये हमारे पेट में दूसरे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं। याद रखना, ये हमारे पेट में दूसरे सूक्ष्म जीवों की क्या करते हैं? वृद्धि को रोक देते हैं, यानी डबल ट्रिपल फायदा पहुंचा रहे हैं। विटामिन बी ट्वेल्व भी प्रदान करवा रहे हैं, प्रोटीन भी ज्यादा से ज्यादा प्रदान कर रहे हैं और दूसरे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोक रहे हैं। तो जरा सोचिए, दही जो है पोषणता के आधार पर अगर हम देखें तो बेस्ट पोषण माना जाएगा किसको? दही को, सबसे बेस्ट, ठीक है। सो याद रखना है, दही बेटा सूक्ष्म जीवों से उत्पन्न करिए, अपने घर में भी और उद्योगों में भी उत्पन्न करते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा हम क्या बना सकते हैं? डोसा, इडली या आटा। डो का मतलब होता है आटा, गुथा हुआ आटा जो होता है ना, जब आटे को हम पानी डालकर गूंथ देते हैं, गुथा हुआ आटा जो होता है उसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं डो, ठीक है। तो डोसा, इडली और गुथा हुआ आटा हम बना रहे हैं। अब देखिए ये करने के लिए हम क्या करते हैं। आप सभी ने ब्रेड खाई है? यस सर, ब्रेड खाते हैं हम। देखिए ये देखिए इस तरीके से ब्रेड खाते हो? हाँ खाते हैं सर। क्या आपने डोसा, इडली ये कभी खाई है? अब अगर आपने खाया है, अरे ब्रेड तो खाई है ना मेरे भाई, ब्रेड तो खाई है। इस ब्रेड को जरा गौर से देखो, इसमें छोटे छोटे छिद्र नहीं दिख रहे आपको? छेद दिख रहे? इडली में, डोसे में छोटे छोटे छेद होते हैं। ये कैसे बनता है? तो हम बताते हैं आपको कैसे बनता है। देखिए आज पूरा हम आ, क्या बोलते हैं, रेस्टोरेंट खोलने वाले हम यहाँ पर, ठीक है। तो कुल मिलाकर हम या तो दाल का या चावल का या दोनों के मिश्रण का पीस देते हैं। सोचो मैंने दाल को, अरहर की दाल को और चावल को क्या कर दिया, पीस दिया, पीस दिया। पीसने के बाद मैंने उसमें पानी मिलाया और पानी मिलाने के बाद एक आटा सा बना, कुछ इस तरीके का आटा बना है ये, ठीक है। अब ये जो आटा जो बना है, ये ढीला ढाला जो आटा बनेगा, जिसको हमने क्या बोला है, डो बोला है, ठीक है। अब ये जो आटा जो होता है, ये आटा बनाने के लिए आपको इसमें कुछ मिलाना पड़ता है। क्या मिलाना पड़ता है आपको? यीस्ट मिलाना पड़ता है। ये यीस्ट, सर यीस्ट कहां से होता है? यीस्ट क्या होता है? खमीर होता है, एक प्रकार की कवक होती है, इसको देसी भाषा में खमीर बोला जाता है, एक प्रकार की कवक होती है बेटा। कौन? यीस्ट। सेक्रोमाइसिस सेरिविसी इसका वैज्ञानिक नाम होता है, सेक्रोमाइसिस सेरिविसी। कौन है बेटा ये? यीस्ट है, ये एक प्रकार की कवक है, ठीक है। अब ये जो कवक जो होती है ये क्या कार्य करती है? ये ना इस आटे में, ये जो आटा जो बनेगा इस आटे में किण्वन करती है। अब आप बोलेंगे सर किण्वन क्या होता है? फर्मेंटेशन। किण्वन का मतलब फर्मेंटेशन, किण्वन, किण्वन, फर्मेंटेशन क्या होता है? अवायवीय श्वसन होता है। क्या होता है? अवायवीय श्वसन, यानी कहीं ना कहीं जैसे ग्लूकोज को मैंने तोड़ा बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में तोड़ूंगा तो वो वायवीय श्वसन, बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब मैं तोड़ता हूं तो या तो बनता है इथेनॉल या बनता है लैक्टिक एसिड। दो चीजें बन सकती है, या तो इथेनॉल बनता है या लैक्टिक एसिड, या तो अल्कोहल बनता है या लैक्टिक एसिड बनता है। और ध्यान से सुनना, जब इथेनॉल बनता है तो साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। जब इथेनॉल बनता है तो साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, लैक्टिक एसिड जब बनता है तो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनती है। ठीक है, इतनी सी बात समझ में आई। अब जरा सोचिए, सोचिए ये जो आटा जो है इसमें हमने इस आटे को बनाने के लिए हमने यीस्ट का उपयोग किया था। किसका उपयोग किया था? यीस्ट का। नॉर्मली अगर घरों में देखें ना तो मैं आपको बताता हूं, देखो घर में क्या करते हैं, दाल चावल लेते हैं, उस पिसा हुआ दाल चावल पानी मिलाते हैं और इनो मिला देते हैं। इनो कभी सुना है? इनो है ना, इनो मिलाते हैं। सर इनो क्यों मिलाते हैं? क्योंकि इनो जो है ना इस सेक्रोमाइसिस सेरेविसी की वृद्धि को बढ़ाता है। तो सेक्रोमाइसिस सेरेविसी आता है, किण्वन करता है और इथेनॉल प्रोड्यूस करता है इस आटे में। सर आटे में इथेनॉल, हाँ इथेनॉल जो होता है ये उड़ जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये उड़ जाती है, जी हाँ उड़ जाती है, अल्कोहल है उड़ जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड है उड़ जाती है। और जब ये उड़ जाता है तो ये आटा छिद्रित हो जाता है। कैसा हो जाता है? इस आटे में क्या आ जाता है? छेद आ जाते हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर बैक्टीरिया द्वारा भी किण्वन किया जाता है और कवक के द्वारा भी किण्वन किया जाता है। ये किण्वन से कहीं ना कहीं वो जो आटा है वो फूल जाता है, ये आटा फूल जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो थी वो उत्पन्न हुई थी और वो निकल जाती है, जिससे वो छिद्रित हो जाता है आटा। अब जब आप इडली बनाएंगे, डोसा बनाएंगे, तो उसमें जो छेद जो होते हैं वो किसके कारण हुए थे? फर्मेंटेशन, किण्वन के कारण हुए थे। जिनको किण्वन समझ में नहीं आया, सीधा सीधा मेरे भाई, आपने आटे के अंदर अगर ग्लूकोज, स्टार्च, अगर ये सारी चीजें होंगी तो आपने इनका अवायवीय रूप से बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या करा दिया है? पाचन करा दिया, जिससे क्या बन गया है? इथेनॉल बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गई, ये उड़ जाएंगे, जिससे छिद्रित हो जाएगा वो आटा। ठीक है, डन, बना दिया डोसा इडली। अब देखिए ये इसमें अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, देखिए ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन जो बनेगा क्या बनता है। ये जो यीस्ट जो होता है ना, कवक, जिसका वैज्ञानिक नाम आपने भूलना नहीं है, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। इसको हम बोलते हैं बेकर्स यीस्ट। नाम याद रखना, क्या नाम देते हैं? बेकर्स यीस्ट बोलते हैं। सर बेकर्स यीस्ट क्यों बोला? क्योंकि इसका इस्तेमाल होता है बेकरी में। बेकर्स वर्ड कहां से आया? बेकरी में, जहां पर आपके बिस्किट बनाए जाते हैं, ब्रेड बनाई जाती है, बंद बनाया जाता है, कई सारे ऐसे उत्पाद आपके बनाए जाते हैं जो छिद्रित होते हैं अंदर से। तो किसका उपयोग किया जाता है? यीस्ट का। कौन सी? सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। ऐसी यीस्ट को हम क्या बोलते हैं? बेकर्स यीस्ट बोलते हैं। तो कुल मिलाकर यहां पर भी किण्वन ही होता है। डन, क्लियर है? इसी तरीके से डोसा, इडली और ब्रेड व्रेड ये बनाई जाती है। सिंपल सा था ये बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा जी। अब देखिएगा, कुछ मैंने आपको क्या बोला, देखिए देखिए मैंने आपको बोला कि जब हम किण्वन कराते हैं तो क्या निकलती है? इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड। इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड निकल गई, ठीक है सर निकल गई, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा, ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। दक्षिणी भारत जो है ना, दक्षिणी भारत, साउथ इंडिया जो है हमारा, वहां पर कुछ जगहों पर एक पेय पदार्थ है, एक पीने वाला ऐसा पदार्थ जिसका नाम है टॉडी। भूल मत जाइएगा, कुछ इस तरीके का होता है टॉडी, व्हाइट कलर की होती है टॉडी। क्या होता है ये? एक पेय पदार्थ होता है, शादियों में, बुलावों में पिलाया जाता है, कुछ समारोह होता है उसमें पिलाया जाता है, ठीक है। किण्वन से बनाया जाता है। किससे बनाया जाता है? किण्वन से बनाया जाता है, ठीक है। ताड़ का जो वृक्ष जो होता है ना, ताड़ का वृक्ष, ताड़ का पेड़ जो होता है, ताड़ का, ठीक है, ये तो नाम सुना है ना, अब ये मत बोलिएगा सर ताड़ का वृक्ष नाम नहीं सुना। ताड़ का वृक्ष जो होता है, पाइनस प्लांट जिनको हम बोलते हैं, उनके तने से, उनके तने से, उनका जो तना होता है उसको कट लगाते हैं और उसमें से कुछ सफेद रंग का तरल निकलता है, ठीक है। उस तरल का हम क्या कराते हैं? किण्वन कराते हैं। अब जरा सोचिए, उस तरल का जब किण्वन कराएंगे तो उस तरल में इथेनॉल आ जाएगी। क्या आ जाएगी? इथेनॉल आ जाएगी। भाई किण्वन कराएंगे तो क्या आएगी? इथेनॉल। अब ठोस में कराया, ठोस पदार्थ में जब किण्वन कराया, आटे में कराया, तो जो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड है वो तो उड़ गई, क्योंकि गर्म था, उड़ गई। अब जैसे आपका पेट्रोल होता है, उसमें उसमें क्या निकल जाती है क्या? नहीं। आपकी जो मदिरा जो होती है, जो लिक्विड जो होते हैं, जो शराब जो होती है, उसमें इथेनॉल हो जाती है, उड़ जाती है क्या? नहीं। उड़ सकती है, उड़ सकती है, लेकिन निकल जाती है नहीं, ढक्कन बंद कर दीजिए। लेकिन ठोस पदार्थ में से तो निकल सकती है कार्बन डाइऑक्साइड, उड़ गई, गर्म किया उड़ गई। लेकिन हमने यहां पर एक पेय पदार्थ है जिसका नाम है टॉडी, ठीक है, उसको बनाया जो दक्षिणी भारत में, देखिए इंपॉर्टेंट चीज को समझिए जहां से प्रश्न बन सकते हैं। हमने ये दक्षिणी भारत में एक टॉडी, एक पेय पदार्थ है, पारंपरिक पेय पदार्थ है, लिक्विड है, जिसको बनाया जाता है किससे? ताड़ वृक्ष से जो स्राव निकलता है उसका किण्वन कराकर निकलता है। अब उसमें इथेनॉल आ जाती है। क्या आ जाती है? इथेनॉल आ जाती है।
ठीक है, तो जरा सोचिए ये कराने के लिए किसकी सहायता ली गई होगी? यीस्ट की, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी की सहायता ली जाती है। तो कुल मिलाकर जरा सोचिए, क्या आप पेय पदार्थ नहीं बना रहे, टॉडी नहीं बना रहे? क्या आप डोसा, इडली, क्या आप ब्रेड ये नहीं बना रहे? क्या आप अपने घर में दही नहीं बना रहे हैं? तो ये सारी चीजें बनाने के लिए, ये सब कुछ बनाने के लिए क्या आप सूक्ष्म जीवों का उपयोग नहीं ले रहे हैं? जरा सोचिए, इडली, ये दही बनाने के लिए आपने क्या लिया? Lactic acid bacteria. Dosa, idli ये बनाने के लिए आपने बैक्टीरिया या कवक इस्तेमाल करी, कौन सी? सैक्रोमाइसिस सेरेविसी, बेकर्स यीस्ट बोला। क्या टॉडी बनाने के लिए आपने सैक्रोमाइसिस सेरेविसी कवक इस्तेमाल नहीं करी? बिल्कुल करी। तो कुल मिलाकर क्या आप सूक्ष्म जीवों का उपयोग नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं। सर ये तो बहुत सिंपल सा था। अब सर यहां से प्रश्न कहां से बनेगा? देखिए, एक तो यहां से बनता है क्या, सिंपल सिंपल सैक्रोमाइसिस सेरेविसी को बेकर्स यीस्ट बोला जाता है, याद रखना, भूल मत जाना। ये कवक है, एकल कोशिकीय कवक है, जरूर याद रखना। कैसी कवक है बेटा ये? एकल कोशिकीय, एकल कोशिकीय कवक होती है ये, भूलिएगा मत। कैसी कवक होती है? एकल कोशिकीय कवक होती है, यूनिसेल्युलर फंजाई होती है। कौन? सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। पूरा जो कवक जगत होता है ना, तीसरा जगत था ना आर एच विटेकर का, पांच जगत में से तीसरा जगत था क्या? फंजाई किंगडम, कवक जगत। सारी कवक बहुकोशिकीय होती है, अपवाद याद रखना कौन? सैक्रोमाइसिस सेरेविसी जो एकल कोशिकीय होती है, याद रखना, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने बनवाई। चलें आगे, आगे चलते हैं। अब हम बनाएंगे चीज, तीसरा, अब हम बनाएंगे चीज, जिसको आ, हिंदी में कई बार पनीर बोल दिया जाता है, लेकिन पनीर और चीज में डिफरेंस होता है। बट हमारी बुक बोलती है कि भैया पनीर और चीज एक ही चीज है, चलो मान लेते हैं, लेकिन डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है, ठीक है। चलिए, तो चीज हम बनाने वाले हैं। आप लोगों में से कईयों ने ब्रेड के अंदर चीज लगाकर अगर खाई हो तो अच्छी बात है, नहीं खाई है तो कोई बात नहीं, भविष्य में खा लेना, है ना। मेरे को तो बहुत गंदी लगती है, मेरे को तो कसम से बहुत गंदी लगती है, कड़वी कड़वी सी लगती है। लेकिन चलिए, चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपके अंदर एक बहुत अच्छा न्यूट्रिशन होता है, क्या चीज, ठीक है। अब अगर पनीर की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है, आप बोलेंगे सर पनीर तो बहुत ही बढ़िया होती है, तो पनीर और चीज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, लेकिन हमारी बुक बोलती है पनीर चीज एक ही है, चलो मान लेते हैं भाई, अब हम इसको तो नकार नहीं सकते एनसीईआरटी को, ये तो जो बोलेगी सर माथे पर होएगी वो सारी चीजें। हाँ जी, सो पनीर या चीज जो होती है बहुत ही ज्यादा पोषण से भरपूर होती है। इसके अंदर प्रोटीन्स होते हैं, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, इसके अंदर वसा भी होती है, फैट्स भी होती है, इसके अंदर विटामिन्स भी होते हैं। किसके अंदर बेटा? पनीर या चीज के अंदर, ठीक है। ये आ, मतलब बहुत पहले से बनाया जा रहा है, ठीक है। अब चीज जो होती है ये अलग-अलग प्रकार की होती है। देखिए यहां पर देखिए, देखिए इस चीज को देखो और इस चीज को देखो, दोनों अलग-अलग दिख रही है। ये पीले से रंग की है, ये सफेद रंग की है, इसमें थोड़े से काले काले से धब्बे हैं, इसमें बड़े बड़े छेद होते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग प्रकार की क्या होती है, चीज होती है। सुगंध के आधार पर भी, हाँ इनकी सुगंध भी अलग होती है। भैया करोड़ों की बिकती है कई चीज तो, हाँ जी, कई चीज तो करोड़ों की बिकती हैं। जी हाँ। सो कुल मिलाकर बात जो आ रही थी बेटा जी, क्या इनकी सुगंध, इनका स्वाद, सुगंध, स्वाद और इनकी संरचना के आधार पर चीज जो होती है ये अलग-अलग प्रकार की होती है। और सर क्या यहां से कोई प्रश्न बनता है नीट में? हां बनता है। कहां से बनता है? देखिए यहां इन दो लाइनों में से बनेगा। देखिए यहां पर सबसे पहले जो ये जो चीज दिखा रखी है ये स्विट्जरलैंड में बनती है, स्विट्जरलैंड में, इसलिए इसका नाम है स्विस चीज। इसको हम बोलते हैं स्विस चीज बोलते हैं। कौन सी चीज होती है? स्विस चीज। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से नीट में प्रश्न बनता है। ये जो चीज जो होती है इसके अंदर बड़े-बड़े छेद होते हैं। ये देखो ये छेद, ये तो अभी आपको छोटे दिख रहे हैं, इतने बड़े-बड़े छेद होते हैं स्विस चीज में। ठीक है, तो ये जो चीज जो होती है इसके अंदर सर ये छेद कैसे आ गए, ये छेद आए कहां से? तो एक, एक ध्यान से सुनना, एक बैक्टीरिया का इस्तेमाल करके, एक जीवाणु का इस्तेमाल करके इस चीज का निर्माण किया जाता है। वो बैक्टीरिया, वो, वो जीवाणु आपने भूलना नहीं है, नीट में प्रश्न आया है, उसका नाम है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। शर्माए तो नहीं ना, शर्मा जी के लड़के से याद रखना, कौन? प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी लिखा हुआ है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। इस बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया है, याद रखना। प्रश्न क्या पूछा जाएगा, स्विस चीज बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? चार ऑप्शन दे दी जिसमें से एक है ये। या ऐसे क्वेश्चन आ गया, क्या प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी क्या है? वैसे तो नाम से पता लग जाएगा, बैक्टीरिया मारा यानी बैक्टीरिया है। तो याद रखना ये बैक्टीरिया जब किण्वन करेगा, और जब ये किण्वन करेगा तो क्या निकलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड। और इतनी सारी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, जब वो उड़ती है ना कार्बन डाइऑक्साइड भाप के रूप में जब निकलेगी तो छेद पैदा हो जाएंगे। तो ये याद रखना, साफ साफ लिखा हुआ है, स्विस चीज में पाए जाने वाले बड़े बड़े छिद्र, देखिए साफ साफ लिखी हुई लाइन, पाए जाने वाले बड़े बड़े छिद्र प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी नामक बैक्टीरिया द्वारा बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होते हैं। याद रखना, भूल मत जाना, प्रश्न बनता है, सीधा सीधा प्रश्न बनेगा। जो जो चीजें बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है, याद रखना, भूल मत जाना। कौन? बैक्टीरिया है ये, ये बैक्टीरिया है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी बैक्टीरिया, जिससे स्विस चीज बनाई। एक दूसरी चीज देखते हैं, अब देखिए इस चीज को देखिए, ये इससे भी ज्यादा महंगी होती है, ये वाली, ये महंगी होती है। हाँ जी, दिखने में थोड़ी सी ऐसी लगेगी सफेद के अंदर काले काले से धब्बे, लेकिन इसका स्वाद, ये मैंने खाई हुई है और बहुत टेस्टी लगती है मेरे को ये वाली। ये अच्छी नहीं लगती मेरे को, कड़वापन लगता है इसमें। हाँ जी, ये वाली जो होती है ना रॉक्यूफोर्ट चीज कहलाती है। कौन सी होती है ये? रॉक्यूफोर्ट चीज।
क्या नाम है इसका? रॉक्यूफोर्ट चीज, रॉक्यूफोर्ट चीज बोलते हैं इसको, ठीक है। अब ये जो रॉक्यूफोर्ट चीज है, इसका नाम रॉक्यूफोर्ट क्यों पड़ा? क्योंकि ये बनाने के लिए एक कवक का, अब की बार बैक्टीरिया नहीं, अब की बार कवक का इस्तेमाल किया, और उस कवक का नाम है पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्टी। याद रखना, यहां पर हमारी बुक में नहीं दे रखा था, हमारी एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है उस कवक का नाम, बस ये बता रखा है क्या, एक विशेष प्रकार के कवक से बनाई जाती है। उस विशेष प्रकार के कवक का नाम अगर याद रह जाए तो अच्छी बात है, ना याद रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन याद रखोगे तो ज्यादा बेहतर होएगा। क्यों? क्योंकि इसका नाम रॉक्यूफोर्ट चीज कैसे पड़ा? क्योंकि ये कवक से, याद रखना, बैक्टीरिया से नहीं, कवक से। कौन सी? पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्टी एक कवक है जिसका इस्तेमाल करके रॉक्यूफोर्ट चीज बनाई जाती है, ठीक है। सो और इसमें सुगंध, मैंने बोला था बहुत ही अट्रैक्टिव होती है ये वाली, बहुत ही लबाबदार होती है और बहुत ही मतलब अच्छी लगती है ये वाली टेस्ट में, ठीक है। सो कुल मिलाकर आपने दो प्रकार की चीज याद रखनी है, स्विस चीज प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी, जो शर्मा जी के लड़के से याद रखना या शर्माने से याद रखना, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी से स्विस चीज, स्विट्जरलैंड वाली चीज, और पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्टी से रॉक्यूफोर्ट चीज। ये दो प्रकार की चीज हैं, एक बैक्टीरिया से, जीवाणु से, और एक कवक से बनाई जाती है। जरा सोचिए, सूक्ष्म जीवों का उपयोग कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं। डन। चल, तो यहां तक हमने बात करी है किस चीज का, हमने यहां तक बात करी कि किस तरीके से हम सूक्ष्म जीवों का इस्तेमाल कर रहे हैं घरेलू उत्पाद बनाने में, ठीक है। जो घरों में उत्पाद बन सकते हैं उनकी हमने बात करी है। चीज भी बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है, घरों में बन सकती है, बिल्कुल बनाते हैं, बेकरी में बन सकती है, बिल्कुल बनाते हैं, कहीं ना कहीं ब्रेड बनाते हैं, डोसा, इडली, दही, ये सारे सारे उत्पाद कैसे थे, घरेलू उत्पाद थे। अब हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे उत्पाद जो उद्योगों में बनाए जाएंगे, कुछ ऐसे उत्पाद जिनको हम उद्योगों में बनाएंगे, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स की बात करने। अब आप बोलेंगे सर ये क्या है? ये ये यंत्र है, ये कुछ ऐसे यंत्र हैं जिनको हम बोलते हैं किण्वक। क्या बोलते हैं? किण्वक, फर्मेंटेटर्स। अभी बताऊंगा इनके बारे में। ये बड़े बड़े यंत्र हैं जो आपके इंडस्ट्रीज में लगाए जाते हैं, किण्वक बोला जाता है, नाम से पता लग रहा होगा, फर्मेंटेटर्स, किण्वक यानी बड़े बड़े यंत्र जहां पर फर्मेंटेशन होएगा, जहां पर किण्वन होएगा बड़े स्तर पर, ठीक है। सो उद्योगों में क्या क्या उत्पाद बनाएंगे सूक्ष्म जीवों की सहायता से, आइए बात करते हैं बेटा। सबसे पहले मैं किण्वक की बात बता देता हूं। देखिए अंग्रेजी में किण्वक को बोला जाता है फर्मेंटेटर्स या फर्मेंटर्स बोल देते हैं, फर्मेंटर्स या फर्मेंटेटर्स किण्वक बोला जाता है। क्या होते हैं? मैंने बोला ये यंत्र है, डिवाइस बड़ी बड़ी। देखिए ये देखिए, ये छोटा सा व्यक्ति खड़ा है और कितने बड़े बड़े यंत्र, दो दो मंजिला, तीन तीन मंजिला किण्वक होते हैं। मैंने जब काम किया था, जब मैं रिसर्च कर रहा था, तो मैंने लगभग लगभग तीन चार मंजिला, तीन चार मंजिला बड़े बड़े फर्मेंटेटर्स होते थे, उन पर वर्क किया था, ठीक है। जो आप जैव प्रौद्योगिकी जो चैप्टर है उसमें भी पढ़ा होगा आपने, ठीक है। सो ये जो फर्मेंटर्स जो होते हैं, इनमें होता क्या है, इनमें कुल मिलाकर हम शराब, मदिरा, इनका निर्माण करते हैं। मादक पेय का मतलब क्या होता है, जो मदिरा जो होती है, शराब जो होती है, उनका निर्माण करते हैं और प्रतिजैविक एंटीबायोटिक्स का निर्माण करते हैं, ठीक है। होते क्या है, मैंने बोला औद्योगिक स्तर पर। देखिए घर में अगर आपने काम करना है तो इनका यूज तो लेंगे नहीं, तो आपको कहां पर इंडस्ट्री में कुछ ऐसे यंत्रों की सहायता लेनी पड़ेगी जहां पर आप किण्वन करेंगे। तो जिन यंत्रों के अंदर किण्वन किया जाता है, जिन डिवाइसेस के अंदर किण्वन किया जाएगा, फर्मेंटेशन किया जाएगा, व्यावसायिक स्तर पर, औद्योगिक स्तर पर जिन पर किया जाएगा, ठीक है, सूक्ष्म जीवों को पैदा किया जाएगा जो बड़े बर्तन में, मतलब ये बड़े बर्तन हैं जहां पर आप फर्मेंटेशन करेंगे, किण्वन करेंगे, उन बर्तनों को, उन डिवाइसेस को क्या कहा जाता है, किण्वक कहा जाता है, फर्मेंटर्स कहा जाता है। नहीं आया समझ में? फिर देख, ये देखिए यंत्र दिख रहे हैं ये वाले, ठीक है, इसमें मैंने क्या डाले, सूक्ष्म जीव डाल दिए। क्या डाल दिए, सूक्ष्म जीव, ठीक है। सोच, भर भर के आटा डाल दिया, भर भर के आटा डाल दिया, सूक्ष्म जीव डाल दिए, क्या हो जाएगा, मुझे औद्योगिक स्तर पर नहीं मिल जाएंगे ब्रेड, ये सारी चीजें एक घरेलू स्तर पर बनाई जा रही थी, एक इंडस्ट्रियल लेवल पर अगर बनानी है तो मुझे बड़े बड़े बर्तनों की जरूरत है, बड़े बड़े यंत्रों की जरूरत है। उनको हमने क्या बोला, किण्वक बोला, बस कुछ नहीं है और कुछ नहीं है, ठीक है, सिंपल सा था। चलिए आगे चलते हैं। अब क्या बनाते हैं, देखिए मैंने बोला था क्या कि मादक पेय बना सकते हैं, शराब, ठीक है, जिसको हम मदिरा बोल रहे हैं, जिसको हम किण्वित पेय भी बोल सकते हैं। किण्वित पेय का मतलब जिसका किण्वन हो गया, ऐसे पेय पदार्थ, ऐसे लिक्विड्स को हम क्या बोलेंगे, फर्मेंटेटेड लिक्विड्स या फर्मेंटेटेड बेवरेजेस बोला जाता है अंग्रेजी में, ठीक है। क्या होते हैं मेरे भाई, देखिएगा कहीं ना कहीं वापस से यीस्ट का उपयोग किया, यीस्ट का, अगेन यीस्ट का उपयोग किया जाता है यहां पर, किसका, यीस्ट का। और क्या बनाया जाता है, wine, beer, whisky, brandy, rum, ये कुछ ऐसे पेय पदार्थ हैं जिनमें अल्कोहल होता है। जिनमें क्या होता है भाई, आपने किण्वन करेंगे तो क्या बनेगा सर, अल्कोहल बनेगा। जैसे टॉडी में नहीं बना था, यहां पर भी बनेगा, बस बड़े स्तर पर बनाना है, बड़े स्तर पर बनाना है। छोटे स्तर पर, घरेलू स्तर पर भी बन जाते हैं, जी हां। जैसे आपने सुना होगा कुछ शराब सुनी होगी, कच्ची शराब, नाम सुना है ना, सुना ये वर्ड सुना है कभी? तो जो वो होती है औद्योगिक स्तर पर नहीं बनती है, वो घरों में बन सकती है, लेकिन वो बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है। तो कुल मिलाकर उद्योगों में हम ये पेय पदार्थों का निर्माण करते हैं, किसका उपयोग करके मेरे भाई, यीस्ट का, अगेन यीस्ट का, ठीक है।
अब ध्यान से सुनिएगा, यीस्ट सेक्रोमाइसिस सेरेविसी, जिसको हम ब्रीवर्स यीस्ट बोलते हैं, देख यहां से प्रश्न उठेगा क्या, ध्यान से सुनना। यीस्ट को दो नाम दिए गए हैं, यीस्ट को किसको, यीस्ट जो होती है इसको हम दो नाम देते हैं, एक बोलते हैं बेकर्स यीस्ट, एक बोलते हैं ब्रीवर्स यीस्ट। क्या बोलते हैं? एक बेकर्स यीस्ट भी बोल देते हैं और क्या बोलते हैं, ब्रीवर्स यीस्ट भी बोल देते हैं। बेकर्स यीस्ट का मतलब जहां बेकरी में इस्तेमाल हो रही थी। ब्रीवर, ब्रीवर यीस्ट का मतलब क्या आएगा सर? ये ब्रीवर्स का मतलब क्या होता है? तो ब्रीविंग का मतलब होता है पेय पदार्थ बनाना। ध्यान से सुनना, ब्रीविंग एक वर्ड होता है, ब्रीविंग, ब्रीविंग अंग्रेजी का वर्ड है जिसका मतलब होता है क्या, मादक पेय पदार्थ बनाना, इस तरीके के अल्कोहल्स बनाना, इस तरीके के मदिराओं का निर्माण करना क्या कहलाता है, ब्रीविंग। और ब्रीविंग में जो सूक्ष्म जीव यूज में आ रहा है वो है यीस्ट, तो इसीलिए यीस्ट को हमने क्या बोल दिया, ब्रीवर्स यीस्ट। तो याद रखना ये दो वर्ड प्रश्न उठते हैं। तो बेटा जी ये कुल मिलाकर एथेनॉल उत्पन्न करेगा और ये एथेनॉल इनमें मदिरा में या पेय पदार्थों में आ जाती है कुल मिलाकर, ठीक है। इस तरीके से कहीं ना कहीं वाइन्स का, बियर्स का उत्पादन किया जाता है, विस्की का उत्पादन किया जाता है, कई तरीके के पदार्थों का उत्पादन किया जाता है, पेय पदार्थों का उत्पादन किया जाता है जिनमें अल्कोहल होती है। याद रखना, भूल मत जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट और क्या बना सकते हैं सर? एंटीबायोटिक्स बना सकते हैं बड़े स्तर पर। भैया जरा सोचिए, क्या कंपनीज नहीं बनाती है? क्या घरेलू स्तर पर बनाती है कि बड़े स्तर पर, इंडस्ट्रियल लेवल पर, बड़े स्तर पर क्या बनाती है? एंटीबायोटिक्स बनाती है। सर एंटीबायोटिक्स का मीनिंग क्या होता है? एंटीबायोटिक्स को हिंदी में बोलते हैं प्रतिजैविक। इसका मीनिंग क्या है? देखो, एंटी का मतलब होता है प्रति, प्रति, प्रति यानी किसी के खिलाफ कार्य करना। एंटी का मतलब ही क्या होता है ग्रीक भाषा में? खिलाफ कार्य करना, ठीक है। और दूसरा वर्ड क्या आ रहा है एंटी के बाद? बायो। बायो मतलब, बायो मतलब सजीव, जीवन, यानी कुछ ऐसी चीजें जो जीवन के खिलाफ कार्य करने वाली है। इसका अर्थ जीवन के खिलाफ हुआ, यानी कहीं ना कहीं जरा सोचिए, आपके शरीर में कोई रोगाणु आया, आ गया, कोई सूक्ष्म जीव आया और आपने खा ली एंटीबायोटिक, तो एंटीबायोटिक क्या करेगी? उस सूक्ष्म जीव के खिलाफ कार्य करेगी, हमारे खिलाफ नहीं, उस सूक्ष्म जीव के खिलाफ कार्य करेगी। यानी ये उसकी विशिष्ट प्रकृति होगी, वो विशेषकर ये एंटीबायोटिक्स विशेषकर, ऐसे नहीं है कि कोई सी एंटीबायोटिक किसी के भी खिलाफ कार्य करेगी, नहीं, कुछ विशेष सूक्ष्म जीवों के खिलाफ कार्य करती है। कौन? कुछ रसायन जिनका नाम है एंटीबायोटिक्स, जो मनुष्य के संदर्भ में नहीं होएगा ये कथन कि भैया मनुष्यों के लिए ये खिलाफ कार्य करेगी, नहीं, सूक्ष्म जीवों के खिलाफ, रोग उत्पन्न करने वाले जीवों के खिलाफ कार्य करती हैं। कौन? एंटीबायोटिक्स, ठीक है। अब देखिए एंटीबायोटिक्स से एक किस्सा जरूर याद आता है और वो आपकी एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है और जो आपको ध्यान से सुनना भी है। देखिए इस एंटीबायोटिक्स को पढ़ने से पहले, ये जो एंटीबायोटिक्स है, ठीक है, ये कुछ रासायनिक पदार्थ हैं जिनका निर्माण कौन करते हैं? देखो सूक्ष्म जीव ही करते हैं। सोचिए, एक सूक्ष्म जीव ने एंटीबायोटिक बनाई और वो एंटीबायोटिक किसी दूसरे सूक्ष्म जीव के खिलाफ कार्य कर रही है। आप जानना चाहेंगे कैसे? देखिए मैं एक एग्जांपल से आपको बताता हूं। ये है वो वैज्ञानिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम है इनका अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। क्या नाम है? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ठीक है, याद रखना। कौन? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, जिसने फर्स्ट एंटीबायोटिक खोजी थी। फर्स्ट एंटीबायोटिक कौन सी? पेनिसिलिन। अब कई बच्चे बोलेंगे सर इंग्लिश में क्यों लिख रहे हो, हम तो हिंदी मीडियम के हैं। मेरे भाई फर्स्ट एंटीबायोटिक का मतलब इतना भी समझ में नहीं आएगा। प्रथम प्रतिजैविक, सबसे पहली प्रतिजैविक कौन सी थी? पेनिसिलिन। हिंदी में भी पेनिसिलिन, इंग्लिश में भी penicillin. Alexander Fleming, Alexander Fleming है हिंदी में भी। इतना तो कॉमन सेंस लगा सकते हैं, ठीक है। सो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने सबसे पहली एंटीबायोटिक खोजी थी, कौन सी? पेनिसिलिन। लेकिन ये एक, मैं बोलूंगा जानबूझकर नहीं खोजी थी, ये एक घटना थी, ये एक गलती से खोज गई थी। जी हां, ये कुछ और काम कर रहे थे और इनको गलती से मिल गई। क्या मिल गई थी? प्रथम एंटीबायोटिक जिसका नाम है पेनिसिलिन। अब देखिए इन्होंने क्या किया था। देखिए ये अपनी लैब में काम कर रहे थे, अपनी प्रयोगशाला में काम कर रहे थे एक बैक्टीरिया के ऊपर जिसका नाम है स्टेफिलोकोकस। स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया, ठीक है, ध्यान से देखना। ये इस तरीके से ये पेट्री डिश थी, एक पेट्री डिश जैसे मैंने भी आपको बताई, कांच की एक गोलाकार, ठीक है, प्लेट है। इस पर इन्होंने बैक्टीरिया उगा रखे थे, कौन से? स्टेफिलोकोकस, ठीक है। चलिए ठीक है, काम कर रहे होंगे, कोई काम कर रहे होंगे। इन्होंने कुछ दिनों बाद देखा कि भैया ये जो स्टेफिलोकोकस जो बैक्टीरिया है ना, ये स्टेफिलोकोकस जो बैक्टीरिया है, इनकी वृद्धि रुक गई, ये बढ़ नहीं पा रहे, खत्म होते जा रहे। इन्होंने बोला यार ये कैसे हो गया, मैं तो पोषण देता जा रहा हूं किसको, इन स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया को, ये मरते क्यों जा रहे हैं? इन्होंने निरीक्षण किया, इन्होंने एनालिसिस किया कि इस पेट्री डिश में ना एक कवक, इन्होंने एनालिसिस किया कि इस पेट्री डिश में ना एक कवक, एक कवक, एक कवक उग रही है। कवक को ध्यान से सुनना, कवक को मोल्ड बोला जाता है, कवक को मोल्ड भी बोला जाता है। ठीक है, फिर से बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। देखिए इन्होंने क्या देखा कि भैया एक कवक जो है, एक मोल्ड, मोल्ड यानी कवक, यहां पर उग रही है, ठीक है, और ये कवक कुछ रसायन निकाल रही है और वो रसायन इन बैक्टीरिया की वृद्धि को रोक रहा है। इन्होंने देखा कि भैया एक कवक है, उस कवक का नाम अभी मैं आपको बताऊंगा, एक मोल्ड है, एक कवक है जो कुछ रसायन निकाल रही है और ये रसायन यहां पर जीवाणु जो था ना स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया, उसकी वृद्धि को रोक रहा था। इन्होंने पता लगाया कि भैया वो रसायन क्या निकल रहा है, उस रसायन का निरीक्षण किया और उस रसायन को उन्होंने नाम दिया पेनिसिलिन। ये जो रसायन जो यहां पर निकल रहा था, ये जो रसायन जो निकल रहा था किससे, इन कवक से, जो इन बैक्टीरिया की वृद्धि को रोक रहा था, इस रसायन का नाम पड़ा क्या, पेनिसिलिन। ठीक है, क्यों पड़ा पेनिसिलिन? क्योंकि जिस कवक से, जिस कवक से यह रसायन निकल रहा था उस कवक का नाम था पेनिसिलियम नोटेटम। तो पेनिसिलियम नोटेटम एक कवक थी जिसने वृद्धि करके यहां पर खुद पोषण लेना चाहती थी, क्योंकि यहां पर उन्होंने पोषण डाल रखा था इस पेट्री डिश में, यह सोचकर कि भैया मेरे बैक्टीरिया ग्रो करेंगे, वृद्धि करेंगे। इन्होंने देखा बैक्टीरिया तो वृद्धि कर नहीं पा रहे हैं, कवक वृद्धि करती जा रही है। कैसे? कवक एक रसायन निकालती जा रही है, वो रसायन बैक्टीरिया को तो मारते जा रहे हैं और कवक की वृद्धि होती जा रही है। उन्होंने बोला इस रसायन का नाम है पेनिसिलिन और ये सबसे पहली प्रतिजैविक थी जिसका इस्तेमाल सेकेंड वर्ल्ड वॉर, द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिकी सैनिकों पर यूज में लिया गया था। ठीक है, अब ये जो पेनिसिलिन जो थी, इन्होंने बताया लोगों को, दूसरे वैज्ञानिकों ने देखा, दूसरे वैज्ञानिकों में से पर्टिकुलरली दो वैज्ञानिक यहां पर, एक है बेटा अर्नस्ट चेन और एक हावर्ड फ्लोरे। एक है अर्नस्ट चेन, चैन ना आए मुझे नींद ना आए, कौन? अर्नस्ट चेन, हंसते खिलखिलाते, और आपके हावर्ड फ्लोरे। ये फ्लोरे और चेन, इन्होंने भी देखा, अरे बाबा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ये क्या कर डाला तुमने, तो गलती से बहुत जबरदस्त खोज कर दी है तुमने, तो एंटीबायोटिक की खोज कर दी थी। किसकी? एंटीबायोटिक। किसने? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। तो इन दोनों ने, इन दोनों ने क्या किया कि वो जो पेनिसिलिन निकली थी ना, ये जो पेनिसिलिन प्राप्त हो रही थी, इसकी एक बहुत ही जबरदस्त, एक शक्तिशाली, प्रभावशाली एंटीबायोटिक के रूप में पुष्टि करी कि ये जो एंटीबायोटिक जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने गलती से खोजी है, ये तो बहुत ही जबरदस्त चीज है मेरे भाई, बहुत जबरदस्त चीज है, बहुत शक्तिशाली चीज है। ये इन दोनों ने रिसर्च करके बताया, जिसके बाद 1945 में, वर्ष याद रखना, मैं बोलता नहीं हूं वर्ष याद रखने के लिए, लेकिन जो हमारी एनसीईआरटी में वर्ष दे रखे हैं वो जरूर याद रखना। 1945 में फ्लेमिंग को भी चैन को भी, फ्लोरे को भी इस चीज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यानी इन तीनों को, इन दोनों को भी और इसको भी। अब आप बोलेंगे सर इन दोनों का तो काम नहीं था, इनको पालतू में मिल गया। नहीं बेटा, इन्होंने रिसर्च करी कि यस वो जो एंटीबायोटिक निकली है बहुत जबरदस्त किस्म की है, उसके और रूपांतरण किए उस एंटीबायोटिक के, उसकी रिसर्च करी, जगह जगह उनको यूज में लिया, कौन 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 से सूक्ष्म जीव मर सकते हैं, कौन से जीवाणु मर सकते हैं, ये सब कुछ इन्होंने रिसर्च करी थी। हालांकि पहला काम इन्होंने किया, लेकिन इन्होंने इन्होंने भी ये सोचकर तो नहीं किया था ना, इन्होंने तो गलती से मिल गई है, ठीक है। सो ये इस तरीके से एंटीबायोटिक्स की खोज हुई थी मेरे भाई, याद रखना है आपने, ठीक है। तो ये हमने क्या देखा, इंडस्ट्रियल लेवल पर, औद्योगिक स्तर पर हमने कई सारी चीजें देखी है, जिसमें सबसे पहले हमने क्या देखा, मदिरा का यानी पेय पदार्थों का, यानी मादक पेय पदार्थों का निर्माण इंडस्ट्रियल लेवल पर। फिर हमने देखा एंटीबायोटिक्स का निर्माण किया जाता है। अब हम देखने वाले हैं कुछ केमिकल्स यानी कुछ रसायन, केमिकल्स का मतलब रसायन, एंजाइम्स और बायोएक्टिव मॉलिक्यूल, ये क्या होते हैं। आइए सबसे पहले हम कुछ केमिकल्स की बात करते हैं, कुछ रसायन की बात करते हैं। सबसे पहले हम कार्बनिक, कार्बनिक अणुओं की बात करते हैं। अब यहां से ना प्रश्न देखो सीधा सीधा आते हैं नीट में मेरे भाई, गौर से सुन लेना, बड़ा वाला स्टार बना रहा हूं यहां पर। देखिए ये एक कवक है एस्परजिलस नाइगर, ध्यान से सुन लीजिएगा, ये एक कवक है एस्परजिलस नाइगर। एस्परजिलस नाइगर कौन है? एक कवक है, साफ साफ लिखा हुआ है फंगस, और इससे मिलता है सिट्रिक एसिड। याद रखना क्या मिलता है? सिट्रिक एसिड मिलता है। एसिटोबैक्टर एसिटी, ये एक बैक्टीरिया है, नाम में आ रहा है बैक्टर, बैक्टर बैक्टीरिया है, कौन? एसिटोबैक्टर एसिटी, इससे मिलता है एसिटिक एसिड। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, याद रखना यह भी बैक्टीरिया है, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, इससे मिलता है ब्यूटायरिक एसिड। और लैक्टोबेसिलस से मिलता है लैक्टिक एसिड। तो lactic acid, citric acid, acetic acid, butyric acid, इन सभी का इस्तेमाल किया जाता है उद्योगों में। इन सभी का इस्तेमाल किया जाता है किसमें? उद्योगों में इस्तेमाल किया जाता है। सिट्रिक एसिड का जो आप लोगों ने देखा होगा, चाउमीन वोमिन जब बनाते हैं तो उसमें कुछ काले से रंग का डालते हैं जिससे चाउमीन का कलर थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाता है, काला, काला तो नहीं हो जाता, थोड़ा सा चटकीला सा रंग आ जाता है। क्या डालते हैं? सिट्रिक एसिड डालते हैं, ठीक है। लैक्टिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है मेरे भाई दही बनाने के लिए, ब्यूटारिक एसिड का भी किया जाता है। एसिटिक एसिड मेरे भाई इसका भी इस्तेमाल किया जाता है, याद रखना। इन सभी कार्बनिक पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है उद्योगों में या घरों में भी इस्तेमाल किया जाता है। बात आ रही थी प्रश्न ये नहीं पूछा जाता है। प्रश्न पता है नीट में कैसे आएंगे, यहां से, यहां से प्रश्न आते क्या, मैच द कॉलम, स्तंभ पहले में स्तंभ दूसरे को मैच करना है, आते हैं ना ऐसे प्रश्न। तो इस तरीके से ये चार लिख दिए अलग अलग ऑर्डर में, अलग अलग क्रम में, ये चार लिख दिए अलग अलग क्रम में, मिलान करिए, ए का बी, बी का सी, इस तरीके से, ए का फर्स्ट, बी का फोर्थ, इस तरीके से। तो याद रखना एस्परजिलस नाइगर से, याद रखना भूल मत जाना, सिट्रिक एसिड, एसिटोबैक्टर एसिड, देखो ये तो याद हो जाएगा, एसिटी acetic acid, butylicum butyric acid, lacto lactic acid. Sir ये तीन तो याद हो जाएंगे, ये याद रखना क्योंकि यहां पर कोई मेल नहीं खा रहा है, ठीक है, ये तो याद हो। देखो एसिटी वर्ड आ गया एसिटिक एसिड, ब्यूटाइलिकम आ गया ब्यूटायरिक एसिड, लैक्टो वर्ड आ गया लैक्टिक एसिड। यहां पर एस्परजिलस नाइगर में कोई वर्ड मिल नहीं रहा है तो याद रखना सिट्रिक एसिड किससे मिलता है, एस्परजिलस नाइगर से। ये कुछ रसायन है, कार्बनिक पदार्थ है जिनका उपयोग किया जाता है हमारे हाउस होल्ड्स में, कहीं ना कहीं हमारे उद्योगों में भी इस्तेमाल होते हैं और हम घरों में भी इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट अल्कोहल, ये मैंने आपको बता ही दिया बेटा जी। एथेनॉल जो होता है इसका बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जाता है, यीस्ट का उपयोग किया जाता है, कौन सा, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी का, इसके द्वारा क्या बनाई जाती है, ये यीस्ट है, ये यीस्ट है, इसका उत्पा-, इसको यूज में लिया जाता है अल्कोहल्स बनाने के लिए, ठीक है। अब बात आ रही है एंजाइमों का, क्या एंजाइम भी उत्पन्न होते हैं क्या सूक्ष्म जीवों से? हाँ भाई जरा सोचिए, हमारी कोशिका एंजाइम बनाती है, सूक्ष्म जीव एंजाइम नहीं बनाते, वो भी एंजाइम बनाते हैं, बिल्कुल बनाते हैं। अब जरा सोचिए कोई सूक्ष्म जीव है जिससे मान लो एक एंजाइम उत्पन्न हो रहा है, मान लीजिए कोई एक एक्स सूक्ष्म जीव है, एक एक्स सूक्ष्म जीव है जिससे हमें मान लेते हैं ये क्या मिल रहा है, एंजाइम मिल रहा है, ठीक है। अब आप मुझे बताएं, मुझे इस एंजाइम की बहुत ज्यादा जरूरत है, बहुत ज्यादा जरूरत है, तो मैं क्या करता हूं, मैं ना इस एक्स सूक्ष्म जीव को कहां डालूंगा, वो फर्मेंटर्स याद आ रहा है, फर्मेंटर्स यंत्र याद आ रहा है, बड़े बड़े बर्तन, वहां पर डाल दिया। किसको, इस एक्स सूक्ष्म जीव को डाल दिया। चलो क्या उसमें क्या डाल दिया, ये सूक्ष्म जीव डाल दिया, और उन बर्तनों में मैंने पोषणीय माध्यम डाल दिया। अब दिमाग लगाओ, ये सूक्ष्म जीव को पोषण मिलेगा? हाँ सर मिलेगा। क्या ये अपनी वृद्धि करेगा? हाँ ये करेगा। इसकी संख्या अगर बढ़ेगी तो इससे जो एंजाइम उत्पन्न होता है उसकी एंजाइमों की मात्रा नहीं बढ़ जाएगी, तो हमें क्या मिल जाएंगे, औद्योगिक स्तर पर एंजाइम्स नहीं मिल जाएंगे? बिल्कुल मिल जाएंगे। तो औद्योगिक स्तर पर हम एंजाइम उत्पन्न करते हैं। देखिए लाइपेज एंजाइम, लाइपेज क्या है, एक एंजाइम है, ठीक है। इसका उपयोग किया जाता है धुलाई में, जो कपड़े जो होते हैं उसमें जो तेल में जो धब्बे लग जाते हैं ना, देखो मैं खाना खाया और वो जो खाना जो था उसमें मान लेते हैं वसा, जैसे मैंने खाया कुछ तला हुआ खाना खा लिया, सब्जी खा ली है तेल वाली, तेल वाला, मेरे कपड़ों पर तेल लग गया। अब तेल क्या है, तेल एक प्रकार का लिपिड है, याद रखना। जैव अणु चैप्टर है ग्यारहवीं कक्षा का, जहां पर आप पढ़ेंगे लिपिड क्या होता है। लिपिड एक जैव अणु है जो दो प्रकार का होता है, एक होता है वसा, याद रखना फैट, और एक होता है ऑयल यानी तेल। यानी तेल भी एक लिपिड है और वसा फैट भी एक लिपिड है, ठीक है, ये दोनों लिपिड होते हैं। अब जरा सोचिए, किसी ने तेल वाली सब्जी बनाई और उसके सब्जी जो है थोड़ी सी कपड़ों पर लग गई, इस कपड़े में ये जो धब्बे जो है इसमें क्या है, लिपिड्स है। मुझे इन लिपिड्स को हटाना है, तो मैंने क्या किया, डिटर्जेंट बनाए। क्या बनाया, रिन, इस तरीके के फेना, रिन, इस तरीके की चीजें बनाई है ना, सर्फ एक्सेल है ना, और इसमें क्या डाल दिए, एंजाइम्स डाल दिए। कौन सा, लाइपेज। अब जरा सोचिए, आपने नाम सुना है माल्टेज, माल्टोज को तोड़ता है, आरएनएज आरएनए को तोड़ता है, डीएनएज डीएनए को तोड़ता है, प्रोटीएज प्रोटीन को तोड़ता है, लाइपेज लिपिड्स को तोड़ेगा, लिपिड्स को खत्म करेगा। तो जरा सोचिए, लाइपेज का इस्तेमाल किया या नहीं किया, किसमें, इन डिटर्जेंट में, ताकि जो कपड़े जिनके ऊपर धब्बे लगे हुए हैं उनमें जो लिपिड्स था वो खत्म हो सके। तो एंजाइम्स का उपयोग किया जाता है किसमें, डिटर्जेंट में। तो एंजाइमों को बड़े स्तर पर बनाया जाता है, ठीक है। और, और देखिए, आप जो जूस पीते हैं, जो उसके अंदर होते हैं ना, पैकेट के अंदर, कांच की बॉटल्स के अंदर होते हैं, ठीक है, ये बॉटल्स खराब ना हो जाए, भैया जूस है अंदर, अंदर क्या है, जूस है, जूस खराब हो सकता है, सूक्ष्म जीव अंदर वृद्धि करके इस जूस को खत्म कर सकते हैं। आपने देखा होगा कई जूस की बॉटल जो आती है उन पर लिखा होता है क्या, एक्सपायरी डेट। देखा होगा कि ये तब तक एक्सपायर नहीं होएगा, इतने दिनों तक एक्सपायर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इन जूसेस के अंदर क्या मिला देते हैं, पेक्टिनेज या प्रोटीएजेज, क्या एंजाइम मिला देते हैं। तो पेक्टिनेज और प्रोटीएजेज एंजाइम क्या करते हैं कि अगर सूक्ष्म जीव अंदर आया तो सूक्ष्म जीव को मार गिराते हैं। कौन? ये एंजाइम उनकी वृद्धि को रोक देते हैं, जिससे ये कांच की बोतल के अंदर जो जूस है लंबे समय तक बना रहता है। देखिए ये लिखा हुआ है, पेक्टिनेज प्रोटीएजेज के प्रयोग के कारण बोतल वाला रस अधिक स्वच्छ और साफ बना रहता है। सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं, सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोक देते हैं। कौन? ये एंजाइम, ताकि ये सड़े ना, ये रस ना सड़े, ये जूस ना सड़े। और क्या कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, इससे प्रश्न आता है नीट में, जहां से आएगा मैं वहां से स्टार बना रहा हूं, याद रखना। स्ट्रेप्टो, याद रखना है, स्ट्रेप्टोकाइनेज एक एंजाइम है। स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या है? एक एंजाइम है। कौन? स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या है? एक एंजाइम है जो स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु से मिलता है। क्या बोला मैं? स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु, ध्यान से सुनना, मैं कौन हूं? स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु हूं, और मैंने एक एंजाइम उत्पन्न किया जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकाइनेज। ठीक है, अब ये स्ट्रेप्टोकाइनेज करता क्या है?
आपके अंदर रक्त नलिकाएं होती हैं, धमनियां होती हैं, धमनियां, रक्त नलिका होती है, धमनी, उसके अंदर अगर क्लॉटिंग हो जाए, उसके अंदर थक्का जम जाए, उसके अंदर रक्त का अगर थक्का जम जाए, जी हां, इंटरनल क्लॉटिंग, आंतरिक रक्त का थक्का अगर जम जाए तो रक्त का बहाव तो रुक जाएगा। जरा सोचिए, एक रक्त नलिका, एक धमनी है, ये रक्त को लेकर जा रही है और अंदर थक्का जम जाएगा, अंदर रक्त जो है एकत्रित हो जाए, गाढ़ापन आ जाए, एक जगह इकट्ठा हो जाए, तो रक्त का बहाव तो रुक जाएगा। अब क्या करें? तो इस परिस्थिति में हम एक एंजाइम का उपयोग लेते हैं जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकाइनेज, जो रक्त नलिकाओं के अंदर जो थक्का बनता है ना, उस थक्के को खत्म कर देता है। याद रखना, भूल मत जाना, नीट में प्रश्न पूछा जाता है ये स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या कार्य करता है? हमारे रक्त नलिकाओं में जो रक्त का थक्का बनता है उसे तोड़ने का कार्य करता है कौन? स्ट्रेप्टोकाइनेज। याद रखना, भूल मत जाइएगा किसी भी हालत में, ठीक है। तो जरा सोचिए, वो लोग जिनके अंदर मोटापा ज्यादा होता है, ध्यान से सुनना, वो लोग जिनके अंदर मोटापा ज्यादा होता है ना, उनके अंदर थक्का ज्यादा से ज्यादा बनता है। अब आप बोलेंगे सर मोटापे से थक्के का क्या मतलब है? देखिए, वो लोग जिनमें मोटापा ज्यादा होता है, ठीक है, उनमें वो मोटापा ज्यादा क्यों होता है? क्योंकि वो वसा का ज्यादा ग्रहण करते हैं, वसा ज्यादा खाते हैं, फैट्स ज्यादा खाते हैं, वसा उनके अंदर ज्यादा आती है तो रक्त नलिकाओं जो होती है वो सिकुड़ सकती हैं। वो जब सिकुड़ जाएंगी तो रक्त का बहाव रुक सकता है, रक्त एकत्रित हो सकता है। तो स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या करता है? ये स्ट्रेप्टोकाइनेज उन रक्त नलिकाओं को फैलाता है और जो थक्का होता है उसे नष्ट कर देता है। ये काम होता है किसका? स्ट्रेप्टोकाइनेज का। डन। नेक्स्ट, अब बात आ रही है जैव सक्रिय अणु। भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर स्टार लगा रहा हूं, यहां से प्रश्न बनेगा। एक अणु है, एक जैव सक्रिय अणु है जिसका नाम है साइक्लोस्पोरिन ए। याद रखना है, कौन? साइक्लोस्पोरिन ए, जिसको प्राप्त किया जाता है एक कवक से। याद रखना, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। प्रश्न यहां से बनेगा। साइक्लोस्पोरिन ए को प्राप्त किया जाता है एक कवक से जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। ये एक कवक है जिससे प्राप्त किया जाता है। सर ये क्या करता है? याद करिए, मैंने आपको मानव स्वास्थ्य और रोग चैप्टर में प्रतिरक्षा पढ़ाई थी, याद आ रही है आपको? कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा याद आ रही है? अंग प्रत्यारोपण जब किया जाता है, कोई बाहरी अंग जब शरीर में लगाया जाएगा तो शरीर के अंदर कोई कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा होती है, होता है जो बाहरी अंग को प्रत्यारोपण से रोकती है। तो जरा सोचिए इस परिस्थिति में क्या करें भैया, हमें तो अंग लगाना है और शरीर लगाने नहीं दे रहा। शरीर की जो प्रतिरक्षा जो है कोशिका मध्यस्थ जो टी लिम्फोसाइट बना रही थी वो लगाने नहीं दे रही है। तो इस कंडीशन में क्या करें, हमें तो लगाना है अंग, जरूरी है, नहीं तो मर जाएगा व्यक्ति। तो उस कंडीशन में हमें उस कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा को क्या करना पड़ता है, थोड़ी समय के लिए बंद करना पड़ता है, उसको खत्म करना पड़ता है। वो करने का काम कौन करता है? साइक्लोस्पोरिन ए, जो टी लिम्फोसाइट के काम को रोक देता है, जिससे कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा बंद हो जाती है, जिससे अंग का प्रत्यारोपण हो जाता है। अब आप बोलेंगे सर ये तो कुछ समय के लिए क्या, जब अंग प्रत्यारोपण हो जाएगा फिर वापस से वो काम करने लग जाएगी। तो बेटा जब अंग काम करने लग जाएगा फिर उसको शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को पता लगेगा, अनुभव होएगा, अरे भैया अंग काम करने के लिए लगाया गया है। समझ में आया? तो ये साइक्लोस्पोरिन ए जब अंग प्रत्यारोपण होता है तो प्रतिरक्षा निरोधक कारकों के रूप में रोगियों में उपयोग में लिया जाता है, यानी प्रतिरक्षा को खत्म करने के लिए, जी हां, प्रतिरक्षा को बंद करने के लिए यूज में लिया जाता है ताकि अंग का प्रत्यारोपण हो सके। जरूरी याद रखना। आखिरी स्टेटिन, ये मिलता है बेटा, ये भी एक कवक से मिलता है जिसका नाम है मोनस्कस परप्यूरियस। याद रखना मोनस्कस परप्यूरियस, वो लोग जिनमें मोटापा ज्यादा होता है, याद रखना वो लोग जिनमें मोटापा ज्यादा होता है उसमें ये स्टैटिन क्या करता है, मोटापा कैसे होता है, तला हुआ खाना खाते हैं, उस तले हुए खाने में क्या होती है, वसा होती है, कोलेस्ट्रॉल होता है। तो रक्त में अगर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अगर ज्यादा हो जाती है, रक्त में, ब्लड में कोलेस्ट्रॉल ज्यादा होता है, तो ये स्टैटिन क्या करता है, उस कोलेस्ट्रॉल को खत्म करता है, जिससे रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाती है। तो स्टैटिन का कार्य क्या, ब्लड में, देखिए याद रखना वो लोग जो मोटा हो, जो मोटे होते हैं ना, उनको ये स्टैटिन्स की टैबलेट्स दी जाती हैं। क्यों? ताकि ब्लड में कोलेस्ट्रॉल कम हो जाए। जी हां, कई लोग जो मोटे होते हैं उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा हो जाती है, ठीक है, तो ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए दिया जाता है स्टैटिन। ये किससे मिलता है? ये भी एक कवक से, कवक मत भूलना, मोनस्कस परप्यूरियस, ये एक यीस्ट है, उससे प्राप्त किया जाता है। सो, ये था बेटा जी आज का सिंपल सा लेक्चर, ज्यादा बड़ा नहीं था, सिंपल सा था, ज्यादा देर का भी नहीं लिया क्योंकि इस चैप्टर में ज्यादा कुछ है नहीं, जो इंपॉर्टेंट चीजें मैंने सारी स्टार बना दी, सब कुछ बना दिया, ठीक है। चलिए जी, आज हमने क्या क्या पढ़ा, सूक्ष्म जीव देखे, औद्योगिक स्तर पर उनका उपयोग देखा, दही, डोसा, इडली, किण्वक, ठीक है, ये सारी चीजें बात करी। फिर हमने औद्योगिक स्तर पर हमने मादक पेय पदार्थ और एंटीबायोटिक्स की बात करी। फिर हमने कहीं ना कहीं कुछ जैव सक्रिय अणुओं की बात करी, जैसे साइक्लोस्पोरिन ए, स्टैटिन की बात करी। हमने कहीं ना कहीं आ, कुछ एंजाइमों की बात करी, आपके पैक्टिनेज हो गया, प्रोटीएजेस हो गए, आपके लाइपेजेस हो गए, इनकी बात करिए। ये सारे सूक्ष्म जीवों से प्राप्त किए जा रहे हैं। अभी समय हुआ है आपके क्विज का, पहला प्रश्न आपके सामने आता हुआ फर्स्ट, दूध से दही का उत्पादन किसके द्वारा होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक, सभी। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, जल्दी से आंसर लगाइएगा। दूध से दही का निर्माण किसके द्वारा होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या ये सभी?
दूसरा प्रश्न, लैक्टिक एसिड को बनाने के लिए कौन से बैक्टीरिया का उपयोग किया जाता है? लैक्टोबैसिलस, एस्परजिलस, एसिटोबैक्टर या कोई नहीं? लैक्टिक एसिड याद करिए, मैंने चार आपको कार्बनिक पदार्थ बताए थे, acetic acid, lactic acid, butyric acid, याद करिए बताया था ना। तो पूछा है लैक्टिक एसिड को बता, ब, बनाने के लिए किस सूक्ष्म जीव का उपयोग किया जाता है? लैक्टोबैसिलस का, एस्परजिलस का, एसिटोबैक्टर का या कोई नहीं? एक तीसरा प्रश्न और, साइक्लोस्पोरिन ए प्राप्त होता है, साइक्लोस्पोरिन ए प्राप्त होता है Trichoderma polysporum, Monascus purpureus, yeast, Lactobacillus, किससे प्राप्त हुआ था? साइक्लोस्पोरिन ए, जो कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा को समाप्त करने के लिए यूज में लिया गया था, अंग प्रत्यारोपण में समाप्त, अंग प्रत्यारोपण में यूज में लिया गया था। चलिए जी, समय हुआ समाप्त। आइए डिस्कस करते हैं बेटा जी। यहां पर हमारे पहला प्रश्न था, दूध से दही का उत्पादन किसके द्वारा होता है? Simple, lactic acid bacteria, bacteria यानी जीवाणु, तो जीवाणु का उपयोग करते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का, लैक्टोबैसिलस का उपयोग किया जाता है दूध से दही बनाने के लिए। आंसर is a. यही किया ना, सिंपल सा था ना। दूसरा, लैक्टिक एसिड एक कार्बनिक पदार्थ था, किससे मिला था? लैक्टोबैसिलस। हाँ, नहीं बताया था आपको, याद करिए भाई। एस्परजिलस नाइगर से क्या मिला था? सिट्रिक एसिड, याद करिए बोला था। एसिटोबैक्टर एसिटी से क्या मिला था? एसिटिक एसिड, ठीक है। और, अ, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम से क्या मिला था? Butyric acid. और लैक्टोबैसिलस से क्या मिला था? Lactic acid. So answer is A, ठीक है। नेक्स्ट आखिरी, साइक्लोस्पोरिन ए, मैंने आपको बोला था अंग प्रत्यारोपण होता है तो कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा अनुक्रिया को खत्म करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। किससे मिला था? याद करिएगा, एक कवक से जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। भाई मोनस्कस परप्यूरियस एक यीस्ट थी जिससे हमें क्या मिला था? स्टैटिन मिला था। क्या मिला था? स्टैटिन मिला था।
जो ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम कर रहा था, जबकि ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से क्या मिला था? साइक्लोस्पोरिन ए प्राप्त हुआ था। बाकी लैक्टोबैसिलस से लैक्टिक एसिड। तो आंसर is यहां पर ए। सो ये था बेटा, अगर आपने सीरियसली सुना होगा तो प्रश्न भी हो गए होंगे। बहुत सिंपल सा सीधा सा लेक्चर था, ज्यादा कुछ जटिलताएं थी नहीं, सिंपल सी चीजें थी। बात करें बेटा जी, यहां पर अध्याय चल रहा है हमारा मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव, लेक्चर नंबर है दूसरा। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वाहितमल उपचार में सूक्ष्मजीव, कैसे सूक्ष्म जीवों को हम यूज में लेते हैं जो भी वाहितमल होता है। वाहितमल क्या होता है ये पढ़ेंगे। बायोगैस के उत्पादन में बायोगैस क्या होती है इसके बारे में बात करेंगे, उसमें भी सूक्ष्म जीवों का योगदान देखेंगे। जैव नियंत्रण कारक के रूप में सूक्ष्म जीव, यानी जो भी हम कुछ ऐसे सूक्ष्म जीवों की बात करेंगे जो यूज में लिए जाएंगे जैव नियंत्रण कारक के रूप में। अब इसका मीनिंग क्या है ये सब कुछ पढ़ेंगे, ठीक है। जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीव, ठीक है, बायो फर्टिलाइजर के रूप में सूक्ष्म जीव, ये सारी चीजें आज हम पढ़ने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं किसके बारे में। सबसे पहला यहां पर जो बात आ रही है वो आ रही है वाहितमल उपचार में सूक्ष्म जीव, कि कैसे हम सूक्ष्म जीवों को यूज में लेते हैं वाहित मल के उपचार के लिए। अब प्रश्न बनेगा, सर ये तो समझ में आ गया ये वर्ड कि भैया सूक्ष्म जीव को आप यूज में लेने वाले हो, ठीक है, किसके उपचार के लिए? वाहित मल। सर ये वाहित मल क्या होता है? देखिए सीधे सीधे शब्दों में मैं अगर आपसे बोलूं, आपके घर में कूड़ा कचरा इकट्ठा होता है, हाँ, मल मूत्र इकट्ठा होता है, हाँ, वो मल मूत्र, वो कूड़ा कचरा कहां पर डाल दिया जाता है? जहां पर भी डाला जाता है, कहां डाला जाता है? पानी में जाता है, जल के स्रोतों में जाता है। और जब जल के स्रोत में जाता है, जल खराब होता है, जल प्रदूषित होता है। तो ऐसा मल, ऐसा मल मूत्रीय पदार्थ जो होएगा, जो पानी में डाला जाएगा, उसको हम क्या बोलते हैं? वाहित मल बोलते हैं। तो सीधा सीधा क्या कि नगरों और शहरों में जो भी व्यर्थ जल होता है, उस व्यर्थ जल में बहुत बड़ी मात्रा में क्या मिलते हैं बेटा जी? याद रखना, मनुष्य का मल मूत्र मिलता है, ठीक है। क्या मिल रहा है? मनुष्य का मलमूत्र मिल रहा है। और यही मनुष्य का मलमूत्र जो होता है, इसी को ही हम क्या बोलते हैं? जिस जल में होएगा वाहित मल कहलाएगा, सीवेज कहलाएगा। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं सीवेज, हिंदी में बोलते हैं वाहित मल, ठीक है। अब जरा सोचिए, ऐसा काला पानी, काला पानी इसलिए बोला क्योंकि उसके अंदर मलमूत्र है, उसके अंदर कूड़ा कचरा है, ठीक है, जिसकी वजह से उस पानी में गंदगी पैदा होती है, उसमें रोगाणु पैदा होते हैं। अब जरा सोचिए, ऐसा पानी आपके घर के आसपास अगर इकट्ठा हो जाए, जैसे नाले, कुल मिलाकर नालों में पानी नहीं होता, काला सा होता है ना, वो वाहित मल होता है ना। अब जरा सोचिए, ऐसे नालों का पानी आपके घर में आ जाए या आपके घर के आसपास एकत्रित हो जाए तो रोग होंगे कि नहीं होंगे? हमें उनसे बचना है कि नहीं बचना? हमें पानी को साफ करना है कि नहीं करना? तो कुल मिलाकर इस टॉपिक का मीनिंग यही है कि जो भी वाहित मल जो होता है, जो व्यर्थ जल जिसमें मनुष्य का मल मूत्र मिलेगा, कूड़ा कचरा मिलेगा, उसे हम क्या बोलेंगे? वाहित मल बोलेंगे। अब ये जो वाहित मल जो होता है, ये क्या उत्पन्न करता है? जल प्रदूषण। इससे क्या होता है? जल प्रदूषण होता है। सर इस वाहित मल में होता क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान से सुनना। इस वाहित मल में होता है कार्बनिक पदार्थ।
क्या सर कार्बनिक पदार्थ मतलब? देख मेरे भाई जरा सोच, तुम फल लाए, सब्जियां लाए, ठीक है, जैसे केला लेकर आ गए, केला लाए, आपने केले का छिलका उतारा, उतार दिया, अंदर का केले वाला भाग खा लिया, खा लिया, छिलका तो नहीं खाते ना, छिलका कहाँ डालते हो? डस्टबिन में। उस डस्टबिन में कूड़ा कचरा एकत्रित हो रहा है। सब्जियां आप काटते हो, है जी, आप गोभी लेकर आए, गोभी के छिलके आपने गोभी यूज में ले ली, लेकिन उसका कुछ हरा हरा भाग जो आप यूज में नहीं लेते हो, सब्जी बनाने में यूज में नहीं लेते हो, आपने उसको फेंक दिया। तो ये जो पदार्थ जो होंगे, जो सब्जियों के हो गए, फलों के हो गए, इनमें होते हैं क्या? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन्स है। सर ऐसा होता है? हाँ होता है। ऐसे पदार्थों में क्या मिल रहे हैं? कार्बनिक पदार्थ। कार्बनिक पदार्थ समझ में आ गया ना, मीनिंग सिंपल सा है ना, ऐसे पदार्थ जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन होती है उसको हम क्या बोलते हैं? कार्बनिक पदार्थ बोलते हैं। जिनमें हाइड्रोकार्बन की चेन होती है उन्हें हम कार्बनिक पदार्थ बोलते हैं। पता नहीं ये कहां से बच्चों के दिमाग में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि कार्बनिक पदार्थ का मतलब जिसमें कार्बन होती है। ना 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 ना, कार्बनिक पदार्थ का मतलब जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन होती है। ऐसे तो फिर मैं बोलता कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी कार्बनिक पदार्थ है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड कार्बनिक पदार्थ नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इसमें हाइड्रोजन नहीं है, कार्बन तो है। तो हाइड्रोकार्बन की जब श्रृंखला मिलती है तो उनको हम क्या बोलते हैं? कार्बनिक पदार्थ। जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गए, प्रोटीन हो गए हैं, लिपिड्स हो गए, वसा हो गई है, विटामिन हो गए, न्यूक्लिक अम्ल हो गए हैं, ठीक है, ये सब कुछ क्या कहलाता है? कार्बनिक पदार्थ। और ये कूड़े कचरे में मिल रहे हैं, ये उस वाहित मल में मिल रहे हैं। अब जरा सोच समझकर मुझे बताए, क्या आपको कार्बोहाइड्रेट चाहिए? हाँ सर चाहिए। आप लेते हो कार्बोहाइड्रेट कि नहीं लेते हो? लेते हो। शर्करा लेते हो ना? क्या प्रोटीन खाते हो कि नहीं खाते हो? खाते हैं। लिपिड्स खाते हो, वसा खाते हो कि नहीं खाते हो? बिल्कुल खाते हैं। क्या मिलती है उससे? ऊर्जा मिलती है ना, मिलती है ना, सिंपल सी बात, ऊर्जा मिलती है ना। आपके अंदर ग्लूकोज अगर जा रहा है तो आपके शरीर की कोशिकाओं में ग्लूकोज तोड़ा जाता है। ग्यारहवीं का बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। आपके शरीर के अंदर क्या गया? ग्लूकोज। उस ग्लूकोज को हमने ऑक्सीजन की उपस्थिति में तोड़ा, क्या बना? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बना? जल। क्या बनी? ऊर्जा। भाई अगर मैं जिंदा हूं तो क्यों जिंदा हूं? क्योंकि मेरे अंदर ऊर्जा है। मैं बोल रहा हूं तो क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि मेरे अंदर ऊर्जा है। ये ऊर्जा कब पैदा हुई? जब हमने कार्बनिक पदार्थ को तोड़ा। किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीजन की उपस्थिति में। क्या उत्पन्न हुई है? ऊर्जा। इसी को क्या बोला जाता है? श्वसन। इसी को क्या बोलते हैं? इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? श्वसन बोलते हैं। तो आपको थोड़ा थोड़ा फास्ट फास्ट चीजों को ग्रेस्प करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, फील करना पड़ेगा कि श्वसन का मतलब क्या होता है। कार्बनिक पदार्थों को तोड़ना, या तो ऑक्सीजन की उपस्थिति या अनुपस्थिति। उपस्थिति यानी वायवीय श्वसन, अनुपस्थिति यानी अवायवीय श्वसन। क्यों किया? ताकि ऊर्जा मिले। ऊर्जा का क्या करेंगे? अपनी कोशिकाओं की संख्या को बढ़ाएंगे, वृद्धि करेंगे। सिंपल, डन, सिंपल सी बात है। अब आप मुझे बताएं, इस ये ये चीज क्यों बताई, अभी रीजन बताऊंगा। ये जो वाहित मल था इसमें क्या मिल रहे हैं सर? इसमें मिल रहे हैं कार्बनिक पदार्थ।
क्या मिल रहे हैं? कार्बनिक पदार्थ। अब जरा सोचिए, कार्बनिक पदार्थ ग्लूकोज है? हाँ है। आपके लिए जरूरी है? हाँ है। आपको क्या मिल रही है इससे? ऊर्जा मिल रही है, मिल रही है ना। भोजन है या नहीं है? एक तरीके से भोजनीय पदार्थ है कि नहीं है? हाँ बिल्कुल है। अब जरा सोचिए, ऐसे मल में, ऐसे मल मूत्र वाले पानी में कार्बनिक पदार्थ है, और ये कार्बनिक पदार्थ अगर इस वाहित मल में होंगे तो क्या ये भोजन की तरह, भोजन की तरह कौन इनको यूज में लेगा? सूक्ष्म जीव। जो पानी में सूक्ष्म जीव होंगे ना, वो इन कार्बनिक पदार्थ को भोजन की तरह उपयोग में लेंगे। ये सूक्ष्म जीव श्वसन करेंगे, पानी में जो भी ऑक्सीजन होएगी, जी हां, पानी में क्या होती है? घुलनशील ऑक्सीजन, उसको खींचते जाते हैं। सूक्ष्म जीव पानी में जो ऑक्सीजन होती है उसको लेते जाते हैं, और जो कार्बनिक पदार्थ जो इस गंदे पानी में था उसको यूज में लेकर कार्बनिक पदार्थ को तोड़कर ऊर्जा मिलेगी सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म जीव अपनी संख्या बढ़ाते जाएंगे, खत्म खल्लास, इतनी सी बात है। तो जरा सोचिए किसकी संख्या बढ़ती जाएगी? सर सूक्ष्म जीवों की। किसकी संख्या कम होती जाएगी? ऑक्सीजन की। क्यों? क्योंकि ये सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन को यूज में लेते जा रहे हैं, श्वसन करते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि क्या मिल रहा है उस वाहित मल में? क्या मिल रहा है? ग्लूकोज जैसे कार्बनिक पदार्थ मिल रहे हैं। तो ऑक्सीजन खत्म करते जाते, खत्म करते जाते, खत्म करते जाते, अपनी संख्या बढ़ाते जाते, बढ़ाते जाते, बढ़ाते जाते, पानी क्या होता है? गंदा होता जाता है। सिंपल सी बात है। तो अब फाइनली बात आ रही है कि हमें इसका उपचार करना है। इस वाहित मल का हमें क्या करना है? उपचार करना। और उपचार जो होता है वो दो चरणों में होता है। सबसे पहला होता है प्राथमिक उपचार, फिर होता है द्वितीय उपचार। आइए सबसे पहले बात करते हैं किसकी? प्राथमिक उपचार की। देखिए प्राथमिक उपचार बहुत सीधा सा है। इस प्राथमिक उपचार में हम क्या करते हैं, देखिए यहां पर ये जो वाहित मल आ रहा है ना, वाहित मल यहां से आ रहा है गंदा पानी, सबसे पहले हम इसको छानते हैं। ये छनन विधि होती है। कौन सी विधि होती है? छनन, छनन, छान, छानने की विधि जो होती है। हमने यहां पर छलनियां रख दी है, छलनियां। जैसे आप चाय छानते हो तो छलनी यूज में लेते हो ना, ऐसे गंदा पानी आ रहा था जिसमें मान लेते पॉलिथिन वॉलिथिन कूड़ा कचरा बहुत कुछ था, तो हमने क्या कर दिया? छान दिया, छान दिया। अब जरा सोचिए, पानी आया गंदा, उसमें अभी भी थोड़े थोड़े कुछ कंकड़ पत्थर ऐसे हैं या नहीं है? हाँ सर, उस पानी में अभी भी कुछ ऐसे कंकड़, छोटे छोटे कंकड़, छोटे छोटे पत्थर हैं हैं उसमें, जो छलनी रोक नहीं पाएगी। ज्यादातर बड़े बड़े को तो रोक पाएगी, कुछ छोटे छोटे अभी भी रह जाएंगे। फिर ये गंदा पानी आगे आएगा, आगे आएगा। अब जरा सोच समझकर मुझे बताइएगा, एक सिंपल सी बात मैं आपसे पूछता हूं। मैंने एक ग्लास लिया, इस ग्लास के अंदर पानी था, इस पानी के अंदर कंकड़ बजरी मैंने डाल दी है। क्या डाल दी है? कंकड़ डाल दिए हैं, बजरी डाल दी है। बजरी यानी मृदा होती है एक तरह की, याद रखना, जिसको नहीं पता है, घर जब बनाया जाता है तो बजरी इस्तेमाल की जाती है, कंकड़ आप जानते हैं, पत्थर आप जानते हैं ना।
तो सारी क्या होती है, एक प्रकार की मृदा होती है, सिर्फ कणों के आधार पर उनका कणों का आकार अद-, अलग होता है, इस वजह से उनको अलग अलग नाम देते हैं। बजरी हो गया, क्ले हो गया, सिल्ट हो गया, और आपकी, अ, जितने भी ये मृदा होती है, ठीक है। सो मैंने क्या बोला, कंकड़ पत्थर डाल दिए, बजरी डाल दिए। अब इसमें मृदा के कणों का आकार अलग अलग होता है, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, कुछ मध्यम आकृति के होते हैं। अब जरा सोचिए, ये मैंने क्या डाल दी है, मिट्टी डाल दी, ठीक है। अब मिट्टी डालने के बाद मैंने एक चम्मच लिया, चम्मच से हिलाया, थोड़ी देर बाद मैंने क्या देखा सर, थोड़ी देर बाद आपने देखा जो भारी हैं वो नीचे बैठ जाएंगे और जो हल्के हैं वो ऊपर आ जाएंगे। बताइए, इतनी सी बात समझ में आती है। इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं सर? इस प्रक्रिया को बोला जाता है अवसादन। इस प्रक्रिया को हम क्या नाम देते हैं, अवसादन नाम देते हैं। तो अवसादन यानी सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन बोलते हैं। तो अवसादन सेडिमेंटेशन में पानी को हमने हिलाया, जिससे जो भारी पत्थर, बड़े-बड़े कंकड़ जो होंगे वो नीचे बैठ जाते हैं। तो बेटा जी कुल मिलाकर हम यहां पर प्राथमिक उपचार में दो क्रियाविधि को अपनाते हैं, एक है फिल्ट्रेशन, एक है फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन का मतलब सीधा सीधा क्या, निस्यंदन यानी छानना। इस तरीके से हमने छाना, छान दिया, और फिर क्या कराया, अवसादन सेडिमेंटेशन। जो भी भारी कण, जो भी यहां से पत्थर कंकड़ बजरी जो भी आ रही है उस गंदे पानी में, हम उसको हिलाएंगे। हिलाने से कहीं ना कहीं जो भी कंकड़ पत्थर बजरी है वो सारा का सारा नीचे एकत्रित हो जाएगा। ठीक है, चले आगे, इतनी सी बात समझ में आई, आगे चलते हैं। अब देखिएगा क्या लिखा हुआ है, क्या आरंभ में जो कूड़ा करकट जो था, कूड़ा करकट जो था उसको तो हमने क्या कर दिया, छान दिया, छान कर हटा दिया, ठीक है। और उसके बाद जो बालू होएगा, बालू होता है ना, बालू होता है, ज-, मृदा होती है, एक प्रकार की मृदा होती है, छोटी छोटी गुटिकाएं यानी पेबल्स यानी पत्थर कंकड़ बजरी जो भी होती है, उनको अवसादन द्वारा नीचे बैठा दिया जाता है, ठीक है। अब वो चीज जो नीचे बैठेगी, जो ठोस है, ठोस ही तो है ना भाई, कंकड़ पत-, पत्थर बजरी जो है वो ठोस है, वो नीचे बैठ गए, बैठ जाएंगे नीचे। जो भी नीचे बैठेंगे ये कण, इनको हम बोलते हैं प्राथमिक आपंक। क्या बोला, वापस से देखिए, ये भी जो भी नीचे बैठ रहे हैं ना यहां पर कंकड़ बजरी पत्थर, इनको हम बोलते हैं प्राथमिक आपंक। क्या बोला, प्राथमिक आपंक है, याद रखना ये कौन है, प्राथमिक आपंक। अरे भाई आप सीधा सीधा देखो, एक पानी है गंदा, ठीक है, गंदा पानी है जिसमें मलमूत्र है, जिसमें ठोस कण है, जिसमें पॉलिथिन वॉलिथिन कूड़ा कचरा कागज वागज सब कुछ है। आपने सबसे पहले छाना, तो छान, छानने में जो बड़ी बड़ी चीजें होंगी, पॉलिथिन वॉलिथिन होंगे, वो छन गए, ठीक है। फिर आप उसको आगे पानी में भेजेंगे, मतलब उस पानी को आगे भेज रहे हैं, उसमें फिर उसको पानी को हिलाएंगे, जोर जोर से हिलाएंगे, तो जो भी, जो भी जो भारी पदार्थ है, ठोस है, वो नीचे आ जाएगा। जो नीचे आ गया उसको हमने बोल दिया प्राथमिक आपंक।
अब ये तरल रह गया कि नहीं रह गया है? ये तो लिक्विड रह गया। अब ये जो तरल जो होता है, जो प्लावी जो ऊपर है, जो प्लावी ऊपर है, इसको हम बोलते हैं इफ्लुएंट, बाह्य स्राव। इसको हम क्या बोलते हैं? इफ्लुएंट। ये क्या कहलाता है? इफ्लुएंट, अंग्रेजी में बोलते हैं इफ्लुएंट, बाह्य स्राव बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। सो ये बाह्य स्राव फिर आगे, आगे वाले टैंक में आ जाएगा, चाहिए आगे वाले टैंक में आ गया। अब ये जो बाह्य स्राव जो होता है, जिसको हमने इफ्लुएंट बोला है, बाह्य स्राव को प्राथमिक निस्यंदन टैंक में भेज दिया जाता है। अब आप बोलेंगे क्या सर समझ में नहीं आया, वापस से सुनो, देखिए फिर से देखिएगा। सबसे पहले छान दिया, हाँ छान दिया, कूड़ा करकट छान दिया, हाँ छान दिया, जो भी मिट्टी, मृदा, बालू, गाद, जो भी कंकड़ पत्थर बजरी है उसको हमने नीचे बैठा दिया, बैठा दिया। कौन सी प्रक्रिया से? अवसादन। जो ठोस कण नीचे बैठ गए उनका नाम है प्राथमिक आपंक, ठीक है। और जो ऊपर पानी जो तैर रहा है उसका नाम है इफ्लुएंट बाह्य स्राव। उस बाह्य स्राव को फिर हमने क्या करना है, ये बस इतना सा था हमारा प्राथमिक उपचार। अब जरा सोचिए, ये जो पानी है ये काला गंदा पानी है, इसके अंदर क्या मिल रहा है सर? इस इफ्लुएंट के अंदर क्या मिल रहा है? कार्बनिक पदार्थ मिल रहा है। कौन सा पदार्थ मिल रहा है? कार्बनिक पदार्थ मिल रहा है। मैंने इस पानी को आगे टैंक में डाला, अगले टैंक में डाला, कौन से उपचार के लिए? अब ये तो प्राथमिक उपचार है, अब इसके बाद कौन सा उपचार आएगा? सीधी सी बात है, कौन सा? द्वितीय उपचार। अब द्वितीय उपचार करना है तो ये जो इफ्लुएंट था इसको हमने आगे टैंक में डाला। उस टैंक को हमने क्या बोला है कि ये जो बाह्य स्राव जो बना था, ये जो बाह्य स्राव जो है, इफ्लुएंट को हम क्या बोल रहे हैं? बाह्य स्राव। ये जो बाह्य स्राव जो है, ये जो इफ्लुएंट जो है, इसको हम प्राथमिक निस्यंदन सेटलिंग टैंक से, ये जो टैंक जो था ना, ये वाला टैंक, ये वाला टैंक, इसको हम क्या बोलते हैं? निस्यंदन टैंक, अवसादन टैंक। इस टैंक से निकालेंगे किसको? इस बाह्य स्राव को, और अगले टैंक में डालेंगे। कौन से टैंक में डालेंगे? द्वितीय उपचार के लिए आगे टैंक में डालेंगे। अब यहां पर हमें क्या करना है? द्वितीय उपचार करना है, तो अब यहां पर हम आगे की तरफ भेजते हैं इसको। आइए, अब कौन सा उपचार करने वाले हैं? सेकेंडरी ट्रीटमेंट करने वाले हैं, द्वितीय उपचार करने वाले हैं, ठीक है। आप में से कई कंफ्यूज होंगे, सर ये तो इफ्लुएंट जो है यहां पर आया, इसमें भी थोड़ा बहुत देखो छानेंगे, यहां पर भी थोड़ा बहुत अवसादन होगा। ये देखो सेडिमेंटेशन टैंक लिखा हुआ है, सेडिमेंटेशन का अवसादन। यहां पर तो कंकड़ बजरी पत्थर यहां पर जो मोटा मोटा आ सकता आ गया, फिर यहां पर पानी आएगा, इसको और हिलाएंगे ताकि और कंकड़ बजरी पत्थर यहां पर एकत्रित हो जाए। फिर उसके बाद ये प्रॉपर जो पानी बच रहा है ना, गंदा पानी, इस गंदे पानी को निकालकर हम द्वितीय उपचार करने वाले हैं, ठीक है। समझ में आ गया? एक बार वापस से बताऊं, फिर से सुन, फिर से सुन, ध्यान से सुन। देख, सबसे पहले छनली लगा दी, प्राथमिक उपचार है, छाननी लगा दी, कूड़ा करकट छान दिया, पॉलिथीन कागज वागज के जो टुकड़े होंगे है ना, बोतल वोटल जो होंगी वो सारी छन गई, ठीक है। फिर उसके बाद हमने यहां पर भेजा इस टैंक में, जैसे ही भेजेंगे तो जो भारी है वो नीचे बैठ जाएगा, और अभी भी कुछ और थोड़े बहुत हल्के वल्के पत्थर और होंगे, जो पहले बड़े बड़े पत्थर है वो यहां पर बैठ गए। फिर और आगे आया पानी, यहां पर हम पानी को गोल गोल घुमा रहे हैं, घुमाने के बाद थोड़े समय के लिए रोकेंगे, रोकने के बाद जो भारी पदार्थ है वो नीचे बैठ जाएगा, जो छोटे छोटे कंकड़ होंगे वो यहां पर नीचे बैठ गए हैं। बैठने की क्रिया विधि को हम क्या बोलते हैं? सेडिमेंटेशन। तो ये टैंक क्या कहलाएगा? सेडिमेंटेशन। अब फाइनली ये पानी बच गया। अब ये जो चीज जो थी ये क्या कहला रही है? प्राथमिक आपंक कहला रही है दोनों जगह पर। पहले बड़े बड़े पत्थरों को बैठाया, फिर छोटे छोटे पत्थरों को बैठा दिया, यानी कुल मिलाकर ठोस कणों को हमने बैठा दिया है। फाइनली अब पानी जो है, गंदा पानी जिसमें कार्बनिक पदार्थ है, उसको अब हम कहां लेकर जाएंगे? द्वितीय उपचार के लिए। यानी अब बात करने वाले हैं किसकी? सेकेंडरी ट्रीटमेंट की, द्वितीय उपचार की। ठीक है, अब देखिए द्वितीय उपचार जो है उसमें एक वर्ड आ रहा है क्या? जीव वैज्ञानीय उपचार। यानी इस उपचार में हम सूक्ष्म जीवों को यूज में लेने वाले हैं। भाई जरा सोचिए ना, हम पढ़ क्यों रहे हैं? ये चैप्टर का नाम क्या है? मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। हम सूक्ष्म जीवों को यूज में लेने वाले हैं ना, तो भैया इस उपचार में सूक्ष्म जीवों को यूज में लेने वाले और सूक्ष्म जीवों को यूज में लेने वाले, इसीलिए ये उपचार क्या कहला रहा है? जीव वैज्ञानिक उपचार। ठीक है, अब करते क्या है देखिएगा, ध्यान से सुनना। देखिए ये आ रहा था आपका इफ्लुएंट, दिख रहा है आपको, बहुत छोटा दिख रहा होगा लेकिन समझना। इफ्लुएंट क्या था मेरे भाई? इफ्लुएंट क्या था? बाह्य स्राव था प्राथमिक उपचार का। ठीक है, ये फ्लुएंट, ये ग्रीन, ये ब्लू ब्लू यहां पर आएगा, डाल दिया। ओके, कोई दिक्कत तो नहीं है? चले चले, यहां पर हमने वो गंदा काला पानी डाल दिया और इस इस टैंक में हमने एयर डाली, ऑक्सीजन डाल दी। अब जरा सोचो क्या होएगा, दिमाग लगाओ। क्या ये गंदा पानी था ना, इस गंदे पानी में क्या था? कार्बनिक पदार्थ थे, ठीक है सर, और सूक्ष्म जीव भी थे, ठीक है सर, कार्बनिक पदार्थ भी है, सूक्ष्म जीव भी है, बस सूक्ष्म जीवों को ज्यादा से ज्यादा क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। हमने क्या कर दी? ये लो मेरे भाई, हमने ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन डाल दी अंदर, ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन भर भर के डाल दी, वायु ही वायु डाल दी। अब क्या होएगा? ये देखो, यहां पर देखो, यहां पर लिखा हुआ है एरेशन टैंक। एरेशन टैंक का मतलब एयर डाल रहे हैं, एयर डाल रहे हैं, वायु डाल रहे हैं, ठीक है। सो हमने यहां पर ये जो गंदा पानी जो था जिसका हम द्वितीय उपचार करने वाले हैं, हमने इसको एक टैंक में डाला और वो टैंक जो था उसका नाम है एरेशन टैंक, वायवीय टैंक। इस टैंक में उस गंदे पानी को हम जब डालेंगे यहां पर, तो साथ साथ हम एयर भी डाल रहे हैं, ऑक्सीजन डाल रहे हैं। अब जरा सोचिए इससे क्या फायदा होगा। सोचिए वो जो गंदा पानी आ रहा है उसमें क्या था सर? ये जो गंदा पानी है, ये वाला जो गंदा पानी है, इस गंदे पानी में क्या है सर? इसमें कार्बनिक पदार्थ है। मैंने कहा ठीक है, सर इसमें कार्बनिक पदार्थ है यानी भोजन है, किसके लिए? सूक्ष्म जीवों के लिए। मैंने कहा ठीक है, लेकिन यहां पर जो सूक्ष्म जीव हैं उनको इन कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन इतनी नहीं है यहां पर, तो हमने क्या किया, हमने ऑक्सीजन दे दी, हमने ऑक्सीजन दे दी। अब जरा सोचिए, यहां पर जो सूक्ष्म जीव होंगे, ये गंदे पानी में जो सूक्ष्म जीव होंगे जो द्वितीय उपचार में इस टैंक में डाले गए हैं, सूक्ष्म जीव तो एक्टिवेट हो जाएंगे, चालू हो जाएंगे, काम करने लग जाएंगे। क्या करते जाएंगे जरा सोचिए, दिमाग लगाएं, क्या करते जाएंगे? यहां पर जो सूक्ष्म जीव होंगे वो क्या करते जाएंगे? सर ऑक्सीजन को यूज में लेते जाएंगे और जो भी कार्बनिक पदार्थ होंगे उनको तोड़ते जाएंगे, खत्म करते जाएंगे, उनका पाचन करते जाएंगे और खुद की संख्या बढ़ाते जाएंगे। सोचिए, आप इमेजिन करें उस गंदे पानी में, गंदा पानी क्यों गंदा था? क्योंकि उसके अंदर कार्बनिक पदार्थ थे। हम क्या, हम सूक्ष्म जीवों की, उन्हीं सूक्ष्म जीवों की सहायता से जो इसी में मिल रहे थे उन्हीं को यूज में लेकर उस गंदे पानी को साफ नहीं कर रहे, उस गंदे पानी जिसमें कार्बनिक पदार्थ है उस कार्बनिक पदार्थ को खत्म करते जा रहे हैं। कैसे? उन्हीं सूक्ष्म जीवों की सहायता से। हम बस ऑक्सीजन देते जाएंगे, देते जाएंगे, देते जाएंगे, ऑक्सीजन आती जाएगी, आती जाएगी, सूक्ष्म जीव जो अंदर हैं वो उन कार्बनिक पदार्थों को तोड़ते जाएंगे। तो भाई यहां पर जरा सोचो, क्या बताया था, कार्बनिक पदार्थ को ऑक्सीजन, कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है जीवों को, वायवीय श्वसन कहलाता है। तो हमने सीधा बोला ना भाई, यहां पर हम ऑक्सीजन देते जा रहे हैं, सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन को यूज में लेकर तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, कार्बनिक पदार्थ खत्म होता जाएगा। लेकिन किसकी संख्या बढ़ जाएगी? सर सूक्ष्म जीवों की, जीवाणुओं की, कवक की संख्या बढ़ती जाएगी। नहीं होएगी? होएगी ना। बस इतनी सी बात आपको समझानी थी। बताइए इतनी सी बात समझ में आई कि नहीं आई? आइए पढ़ते हैं। देखिए देखिए क्या लिखा हुआ है। वो जो बाह्य स्राव जो था, जो प्राथमिक उपचार में बना था, उसको बड़े वायवीय टैंकों में, कौन से टैंक बोला था? वायवीय टैंकों में गुजारा जाता है, जहां लगातार उसको हिलाया जाता है और वायु को इसमें पंप किया जाता है, यानी वायु भेजी जा रही है, ऑक्सीजन भेजी जा रही है। क्लियर? ठीक है। नेक्स्ट, अब इससे क्या आएगा? जो लाभदायक, जो हमारे लिए लाभदायक जो सूक्ष्म जीव होंगे, वायवीय सूक्ष्म जीव जो ऑक्सीजन को यूज में लेंगे, वो जल्दी से क्या करेंगे? कवक के साथ मिलकर, किसके साथ? जो जीवाणु होंगे कवक के साथ, ऐसे जीवाणु जो कवक के साथ एक झुंड बनाएंगे और कुल मिलाकर जिस झुंड को हम बोलेंगे ऊर्णक, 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 जो क्या करता जाएगा, वो सूक्ष्म जीव बाह्य स्राव में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों को तोड़ते जाएंगे, कार्बनिक पदार्थों को खपत करते जाएंगे, उनकी खपत करते जाएंगे। तो देखिए सिंपल सा कंसेप्ट था, आपको समझना था मेरे भाई। यहां पर मैं फिर से समझा देता हूं। देखो कि भैया हमने सबसे पहले क्या किया, देखिए प्राथमिक उपचार, प्राथमिक उपचार में सबसे पहले हमने क्या किया, निस्यंदन किया, फिर अवसादन किया, निसंदन समझ में आ गया, छान दिया, अवसादन बैठा दिया, जो भी लिक्विड होएगा, जो तरल ऊपर ऊपर है, तरल फ्लूइड जो है, गंदा पानी जो इसमें कार्बनिक पदार्थ है, जिसको हमने बोला है बाह्य स्राव, इस बाह्य स्राव को निकालकर हम क्या करेंगे, द्वितीय उपचार करेंगे। ठीक है, द्वितीय उपचार में सबसे पहले उस बाह्य स्राव को हम एक टैंक में डालेंगे जिसका नाम है वायवीय टैंक। वायवीय टैंक में हमने क्या डाल दी है, ऑक्सीजन डाल दी है। ये बाह्य स्राव जब आएगा, इस बाह्य स्राव में सूक्ष्म जीव है, हाँ है, और क्या डाल दी हमने यहां पर, ऑक्सीजन डाल दी। अब अंदर कौन बैठा है सर, कार्बनिक पदार्थ बैठा है। अंदर कौन बैठा है, कार्बनिक पदार्थ है। ये ग्रीन ग्रीन मान लेते हैं कार्बनिक पदार्थ है, ठीक है जी। और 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 ये ब्लू ब्लू जो है ये मान लेते हैं सूक्ष्म जीव है, ठीक है। ब्लू ब्लू कौन है, सूक्ष्म जीव है। ग्रीन ग्रीन कौन है, कार्बनिक पदार्थ है। चलिए, ब्लू कौन, सूक्ष्म जीव, और ये ग्रीन ग्रीन कौन है, कार्बनिक पदार्थ, सिर्फ समझाने के लिए। और यहां पर क्या डाल दिया आपने, ऑक्सीजन। अब क्या होएगा, ये सूक्ष्म जीव क्या करेंगे सर, इन कार्बनिक पदार्थ को तोड़ेंगे, इनकी खपत करेंगे। क्या यूज में लेकर, ऑक्सीजन यूज में लेकर। तो कार्बनिक पदार्थ क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा कि नहीं होता जाएगा। कार्बनिक पदार्थ कम होता जाएगा, हमारा पानी साफ होता जाएगा। पानी खराब क्यों हो रहा था, क्योंकि कार्बनिक पदार्थ है। अब जरा सोचिए, कार्बनिक पदार्थ तो कम होता जाएगा, लेकिन किसकी संख्या बढ़ जाएगी सर, सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ जाएगी। मैंने कहा ठीक है, एक समय ऐसा आएगा कि यहां पर, एक समय ऐसा आएगा कि यहां पर यह सारा का सारा कार्बनिक पदार्थ खत्म हो जाएगा और किसकी संख्या बढ़ जाएगी सर, सूक्ष्म जीवों की संख्या फुल ऑन बढ़ जाएगी। सारी की सारी ऑक्सीजन जो है, सारी की सारी ऑक्सीजन जो है वो भी खत्म हो जाएगी। अब जरा सोचिए क्या रह गया, सिर्फ पानी रह गया है। क्या रह गया, सिर्फ पानी रह गया, साफ पानी। जी हां, कौन सा पानी, साफ पानी। इसमें कार्बनिक पदार्थ नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि सूक्ष्म जीवों ने उनकी खपत कर ली। क्यों खपत कर ली, क्योंकि आप अंदर ऑक्सीजन देते जा रहे थे। भाई भोजन बैठा है, सूक्ष्म जीव बैठे हैं, ऑक्सीजन चाहिए थी, लो हमने ऑक्सीजन दे दी। सूक्ष्म जीवों ने ऑक्सीजन को यूज में लेकर वायवीय सूक्ष्म जीवों ने जो लाभकारी हमारे लिए, उन्होंने कार्बनिक पदार्थ को खत्म कर दिया। कार्बनिक पदार्थ खत्म, ओए होए बल्ले बल्ले। अब जरा सोचिए, सूक्ष्म जीवी सूक्ष्म जीवों के जीवाणु कवक भर गए। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, ध्यान से सुनना। एक वर्ड होता है डिमांड।
सर ये डिमांड कहां से आ गया? अभी रुको, सोचिए, दो बच्चे हैं, एक बहुत गरीब बच्चा है और एक बहुत अमीर बच्चा है। भोजन की डिमांड कौन करता है? भोजन की डिमांड आपके हिसाब से जिसने पूरे दिन भर खाना नहीं खाया वो डिमांड करेगा, कि जिसका भरपेट खाना है, पूरा खाना उसको प्रॉपरली मिल रहा है, वो डिमांड करेगा? ऑब्वियसली बात है, जिसको खाना नहीं मिला, भाई जिसके पास कमी होती है वही तो डिमांड करता है ना। सोचिए, मेरे पास अगर किसी चीज की कमी होगी तभी तो मैं डिमांड करूंगा, है, मांग करूंगा कि नहीं करूंगा, है ना। तो अब सर ये डिमांड क्यों आया? क्योंकि यहां पर एक वर्ड आने वाला है B O D, biochemical oxygen demand. Biochemical oxygen demand. अब सर ये क्या होता है, ये क्या है बला है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड? इसको आप बारहवीं कक्षा के जो पारिस्थितिकी जो इकाई है उसको वहां पर डिटेल में आप पढ़ेंगे, लेकिन अभी सिर्फ इतना सा ध्यान से सुनना कि जो सूक्ष्म जीव जो थे ना, ये सूक्ष्म जीव, ये सूक्ष्म जीव ये डिमांड करते हैं। कौन? जो सूक्ष्म जीव होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, ये सूक्ष्म जीव डिमांड करते हैं। किसकी डिमांड करते हैं? ऑक्सीजन की। क्यों डिमांड करते हैं? क्योंकि इनको कार्बनिक पदार्थों को तोड़ना होता है। सोचिए, ये एक रूम है, इस रूम में गंदा पानी है और इस गंदे पानी के अंदर कार्बनिक पदार्थ है और यहां पर मैं एक सूक्ष्म जीव हूं, ठीक है। मुझे ऑक्सीजन चाहिए। क्यों चाहिए मुझे ऑक्सीजन? ताकि मैं कार्बनिक पदार्थों को तोड़ सकूं। इतनी सी बात समझ में आई? नहीं आई? वापस से सुन, फिर से सुन। देख, ये रूम है, इस रूम के अंदर ये सूक्ष्म जीव है, नीले नीले, हाँ नीले नीले, अंदर कार्बनिक पदार्थ था, हाँ था, था ना, गंदा पानी जिसके कारण हो रहा था, ग्रीन ग्रीन दिखाया था। हमने क्या डाली? ऑक्सीजन डाल दी। ये ऑक्सीजन को यूज में लेते जा रहे थे सूक्ष्म जीव, ऑक्सीजन को यूज में लेते जा रहे हैं, हाँ लेते जा रहे हैं। कार्बनिक पदार्थ खत्म करते जा रहे हैं, खत्म करते जा रहे हैं, ठीक है। अब जरा सोचिए, कार्बनिक पदार्थ खत्म हो गया, ऑक्सीजन यूज में आ गई है। अब जरा सोचिए यहां पर अब इस समय, इस समय क्या दिमाग लगाना, क्या कार्बनिक पदार्थ बचा? नहीं। जब कार्बनिक पदार्थ नहीं बचा तो क्या ये सूक्ष्म जीव और डिमांड करेंगे ऑक्सीजन की? बिल्कुल नहीं करेंगे। यानी इस समय ये जो डिमांड जो होएगी ऑक्सीजन की न्यूनतम होगी कि नहीं होगी? जो बीओडी जो होएगी वो कम होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल हो जाएगी। अब आप सोचिए ये सबसे ज्यादा कब होएगी, ये डिमांड सबसे ज्यादा कब होएगी? दिमाग लगाना।
भाई डिमांड कम कम क्यों है? सोचिए, ये डिमांड जो थी किसकी, ऑक्सीजन की, ये कम क्यों हो गई? भाई मेरे ऑक्सीजन है, चाहिए ही नहीं, कार्बनिक पदार्थ है नहीं। सोचिए यहां पर कार्बनिक पदार्थ है नहीं तो ऑक्सीजन की डिमांड करेंगे क्या सूक्ष्मजीव? भाई सूक्ष्मजीव किसको तोड़ रहे हैं? कार्बनिक पदार्थों को। जब कार्बनिक पदार्थ नहीं है तो सूक्ष्मजीव कहेंगे और दो ऑक्सीजन, और दो ऑक्सीजन, नहीं ना, तो डिमांड जो होगी वो कम हो जाएगी। लेकिन जरा सोचिए, जब कार्बनिक पदार्थ थे, जब कार्बनिक पदार्थ थे, जब कार्बनिक पदार्थ थे, कौन थे? ये कार्बनिक पदार्थ थे। तो जरा सोचिए, इन कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए क्या सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन की डिमांड कर रहे थे? तब कह रहे थे लाओ लाओ और ऑक्सीजन दो, हम इस कार्बनिक पदार्थ को तोड़ेंगे। कौन कह रहे थे? सूक्ष्म जीव। किसकी डिमांड कर रहे थे? ऑक्सीजन की। जैसे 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 तोड़ते जाएंगे, जैसे जैसे कार्बनिक पदार्थ को तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, खुद की संख्या बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। अब जरा सोचिए, एक समय ऐसा आएगा जब कार्बनिक पदार्थ नहीं होगा। जब कार्बनिक पदार्थ नहीं है तो बांगड़ू जरा सोचिए, क्या ये सूक्ष्म जीव कहेंगे कि और दो ऑक्सीजन? नहीं कहेंगे ना। डिमांड करेंगे? नहीं करेंगे। जब डिमांड नहीं करेंगे तो मैं नहीं बोलूंगा कि बीओडी क्या हो गई है, कम हो गई है, हो गई है ना। तो याद रखना कि अगर किसी जल में, अगर जल में कार्बनिक पदार्थ ज्यादा होता है तो वो जल प्रदूषित होता है और उस जल की बीओडी अधिकतम होती है। सूक्ष्मजीव ज्यादा से ज्यादा मांग करते हैं किसकी? ऑक्सीजन की। समझ में आया? लेकिन, लेकिन अगर किसी जल में कार्बनिक पदार्थ नहीं है तो सूक्ष्म जीवों को तोड़ने के लिए नहीं चाहिए ऑक्सीजन, तो डिमांड नहीं करेंगे। तो एक अप्रदूषित जल में बीओडी कम होती है और एक प्रदूषित जल में बीओडी ज्यादा होती है। ये एक छोटा सा कंसेप्ट बताया, हालांकि ये कंसेप्ट आपके पारिस्थितिकी इकाई में आएगा डिटेल में, ठीक है। I hope यहां पर पारिस्थितिकी इकाई में चैप्टर है ना, कौन सा, पर्यावरण के मुद्दे, आखिरी चैप्टर है बारहवीं कक्षा का, वहां पर आता है बीओडी का कंसेप्ट जब जल प्रदूषण पढ़ते हैं। चलिए, सो ये चीज आपको समझानी थी, I hope समझ में आ गई है। सो बेटा जी यहां पर वही लिखा हुआ है क्या, बाह्य स्राव की बीओडी, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बहुत महत्वपूर्ण होती है, बहुत महत्वपूर्ण होती है। कौन? बीओडी। बीओडी क्या होती है? ऑक्सीजन की वो मात्रा जो चाहिए होती है किसको? जीवाणुओं को। किसकी खपत के लिए? कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए। सिंपल। भाई ऑक्सीजन की डिमांड कर रहे हैं सूक्ष्मजीव, किसको तोड़ने के लिए मेरे भाई? किसको? खत्म, कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए, ठीक है। अब वाहित मल, वाहित मल का तब तक उपचार किया जाता है जब तक बीओडी घट ना जाए। यही बोला था ना, जब बीओडी बिल्कुल खत्म हो जाएगी, डिमांड बिल्कुल खत्म हो जाएगी, यानी कुल मिलाकर कार्बनिक पदार्थ खत्म कर दिया। समझ में आया? तो जब तक बीओडी घट ना जाए तब तक द्वितीय उपचार किया जाता है, तब तक ऑक्सीजन दी जाती है, तब तक डिमांड जो थी ना, जो सूक्ष्म डिमांड कर रहे थे ऑक्सीजन दो अंकल ऑक्सीजन तो, तो हम क्या दे रहे थे, ले बेटा ऑक्सीजन ले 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 ले, लेते जा लेता जा लेता जा, कार्बनिक पदार्थ खत्म करता जा खत्म करता जा। एक समय ऐसा आएगा जब कार्बनिक पदार्थ नहीं बचेगा तो डिमांड नहीं करेगा। कौन डिमांड नहीं करेगा? सूक्ष्म, खत्म, हमारा कार्बनिक पदार्थ खत्म, हमारा जल जो है साफ हो गया। सो कुल मिलाकर यहां पर है जी बीओडी को हमें बिल्कुल न्यूनतम कर देना है, ठीक है। सो जब व्यर्थ जल का बीओडी अधिक होगा तब इसकी प्रदूषण क्षमता भी अधिक होगी। सोचिए, मैंने आपको बताया नहीं था, अभी अभी बताया है कि सोचिए जब व्यर्थ जल, गंदा जल, वाहित मल जो था, जो बाह्य स्राव जो था, वो जब ज्यादा से ज्यादा प्रदूषित होएगा ना तो उसकी बीओडी भी क्या होएगी, अधिकतम होएगी। उसकी बीओडी क्या होएगी, अधिकतम होएगी जब उसमें प्रदूषण की क्षमता अधिक होएगी। जब प्रदूषित होएगा ज्यादा से ज्यादा जल तो उसकी बीओडी भी क्या होएगी, ज्यादा होएगी। जब प्रदूषण खत्म होता जा रहा है, कार्बनिक पदार्थ खत्म होते जा रहे हैं, तो डिमांड नहीं होती जाएगी, यानी बीओडी घटती जाएगी। इससे ज्यादा और सिंपल तरीके से मैं क्या समझाऊं बताओ, सिंपल सा था। चले आगे, आइए अब इसके बाद क्या करेंगे सर, हमने वो जो बाह्य स्राव था उसको हमने टैंक में डाला, हाँ डाल दिया। इस टैंक में हमने एयर डाली, हाँ डाल दी, डाल दी। एयर डालने के बाद में कहीं ना कहीं वायु डालने के बाद में सर कार्बनिक पदार्थ तो खत्म हो गया। सर यहां पर ये कार्बनिक पदार्थ तो खत्म हो गया, लेकिन किसकी संख्या बढ़ गई सर जी? बहुत सारे सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है। मैंने कहा ठीक है, अब ये सूक्ष्म जीवों की बहुत सारी संख्या बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है। इस पानी में सूक्ष्म जीव ही सूक्ष्म जीव हो गए, सूक्ष्म जीव, पानी साफ हो गया है। साफ कैसे? कार्बनिक पदार्थ खत्म हो गए, लेकिन सूक्ष्म जीव तो है ना। सर अब इन सूक्ष्म जीवों का क्या करें, सर इन सूक्ष्म जीवों का क्या करें? आइए देखिए क्या लिखा हुआ है। देखिए, जब वाहित मल अथवा व्यर्थ जल की बीओडी पर्याप्त मात्रा में घट जाती है तब बाह्य स्राव को फिर से निसंयंत्रण टैंक में भेजा जाता है, जहां जीवाणु उसे अवसादित परिवर्तन मतलब फ्लॉक्स में बदल देते हैं। अब आप बोलेंगे सर समझ में नहीं आया, रुको मैं समझाता हूं। देखो देखो कुल मिलाकर यहां पर हमने क्या कर दिया, कार्बनिक पदार्थ खत्म कर दिया, नष्ट कर दिया। अब क्या बच गया, केवल सूक्ष्म जीव बच गया। अब हम क्या करेंगे, देखिएगा वापस ध्यान से सुनना। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पानी को एक और टैंक में डाल रहे हैं, एक और टैंक में डाला, डाल दिया, ठीक है। अब इस टैंक में जब इस पानी को डाला ना, तो इस पानी को वापस से हिलाया। क्या किया? वापस से हिलाया, इस पानी को हिला दिया। अब जरा सोचिए, पानी तो तरल है और पानी साफ हो चुका है, लेकिन यहां पर किसका झुंड बन चुका है? सोचो, दिमाग लगाओ, यहां पर किसका झुंड बन चुका है? सर सूक्ष्म जीवों का। अब जब पानी हिलाएंगे तो सूक्ष्म जीवों का जो झुंड है वो ठोस है ना, ठोस है ना, सॉलिड है ना, तो वो सारे सूक्ष्म जीव, वो सारे सूक्ष्म जीव, जरा सोचिए, वो सारे सूक्ष्म जीवों का फिर से अवसादन हो जाएगा। वो सारे सूक्ष्म जीव फिर से नीचे बैठ जाएंगे, बैठ जाएंगे या नहीं बैठेंगे? दिमाग लगा। और ऊपर क्या रह जाएगा सर? साफ पानी। क्या रह जाएगा? साफ पानी रह जाएगा। इस साफ पानी को तो हम यहां से निकालकर हमारे जो जल स्रोत है, हमारी जो नदियां हैं, उनमें बहा देंगे। हमारे जो जल स्रोत है ना, जो नदियां हैं, उनमें डाल देंगे। अब जरा सोचिए, क्या हमने उपचार नहीं किया? क्या हमने पानी को साफ नहीं किया? कुल मिलाकर देखो, मोटे मोटे शब्दों में बोलूं कि जो घर से कूड़ा कचरा था, जो मलमूत्र था, वो जब पानी में आया तो उस पानी को हमने क्या बोला था? दिमाग लगाए, उस पानी को हमने क्या बोला? वाहित मल। उस वाहित मल में सबसे पहले हमने छाना, फिर जो कंकड़ पत्थर बजरी जितने भी थे उनको हमने उनको हमने अवसादन किया, कर दिया, डन। करने के बाद में वो जो तरल ऊपर बच गया था, गंदा पानी जिसमें कार्बनिक पदार्थ है, उसको हमने एक वायवीय टैंक में डाला, द्वितीय उपचार में वायवीय टैंक में डाला, जिसमें हमने वायु भेजी। क्या भेजी? वायु भेजी। वायु भेजी यानी ऑक्सीजन भेजी। सूक्ष्म जीव जो लाभकारी सूक्ष्म जीव थे वो ऑक्सीजन को यूज में लेते जा रहे हैं, कार्बनिक पदार्थ खत्म कर दिया। कार्बनिक पदार्थ जब खत्म कर दिया तो डिमांड जो है ऑक्सीजन की बिल्कुल घट गई है। तो डिमांड जो है जब कम हो जाएगी यानी कार्बनिक पदार्थ खत्म हो जाएगा, सिर्फ सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ जाएगी। अब सर सूक्ष्म जीवों की संख्या क्यों बढ़ गई? अरे मेरे भाई, भोजन को यूज में लेते जा रहे थे ना, कार्बनिक पदार्थ खत्म करते जा रहे, भोजन को यूज में लेते जा रहे, ऊर्जा मिलेगी, उसी ऊर्जा का उपयोग करके वो अपनी संख्या नहीं बढ़ाएंगे, तो सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ गई है। अब ये जो पानी है ये अभी भी गंदा है, क्यों? क्योंकि इसमें सूक्ष्म जीव है, तो हमें इनको सूक्ष्म जीवों से अलग करना पड़ेगा। तो हमने इसको वापस से एक अवसादन टैंक में डाला, फिर से एक और टैंक में डाला, अवसादन टैंक में डाला, जहां पर फिर से हमने हिलाया और जो सूक्ष्म जीव थे वो सारे के सारे नीचे बैठ गए, पानी ऊपर रह गया। ये साफ पानी को हमने नदियों में भेज दिया, जल स्रोतों में भेज दिया। अब आपके पास क्या रह गया जरा सोचिए, ये।
ये रह गया है। क्या है ये? दिमाग लगाएं सर, ये सूक्ष्म जीव है, ये सूक्ष्म जीव है, है कि नहीं है? हाँ सर सूक्ष्म जीव है, है ना। अब आगे बढ़ने से पहले जरा जल्दी से दिमाग से, दिमाग, दिमाग लगाकर सुनिएगा मेरी बात को, ध्यान से सुनिएगा। आप अपने पड़ोसी से दही बनाने के लिए पड़ोसी से क्या लेकर आते हैं? मुझे अपने घर पर दही बनानी है, ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था। मुझे दही बनानी है अपने घर में, तो मैं अपने पड़ोसी से क्या लेकर आऊंगा? पड़ोसी से क्या लेकर आऊंगा? जरा दिमाग लगाए। पड़ोसी ने दही ऑलरेडी जमा रखी है, तो मैं उससे क्या लेकर आऊंगा? थोड़ा सा भाग लेकर आऊंगा। वो छोड़ थोड़ा सा भाग लेकर आऊंगा, दही का लाऊंगा कि नहीं लाऊंगा? उसको हम बोलते हैं इनोक्यूलम। उसको हम क्या बोलते हैं? याद रखना, इनोक्यूलम। वो छोटा सा भाग, थोड़ा सा, थोड़ी सी मात्रा क्या कहलाती है? इनोक्यूलम कहलाती है। ठीक है, इतनी सी बात समझ में आ गई। अब इधर देख, ध्यान से देखना, समझना इस चीज को। मैंने ये जो, ये जो सूक्ष्म जीव जो है, ये वायवीय सूक्ष्म जीव थे ना। कौन से सूक्ष्म जीव है यहां पर? वायवीय सूक्ष्म जीव थे, उनको नीचे बैठा दिया, बैठा दिया। अब ये जो नीचे जो वायवीय सूक्ष्म जीवों का ये जो झुंड है, इस झुंड को हम बोलते हैं, याद रखना भूल मत जाना, सक्रिय आपंक। क्या बोलते हैं इसको? सक्रिय आपंक। इसको हम नाम देते हैं सक्रिय आपंक। जिनको आज तक नहीं पता था वाहित मल उपचार, ध्यान से सुनना, बार बार चीजों को रिपीट कर रहा हूं ताकि समझ में आ जाए। क्या कहला रहा है? सक्रिय आपंक कहला रहा है, ये जो नीचे बैठ गया है। ठीक है, कौन है ये? वायवीय सूक्ष्म जीव थे जिनको हमने नीचे बैठा दिया। ठीक है, अब इस सक्रिय आपंक में से हम थोड़ी सी मात्रा निकाल लेते हैं। क्या बोला? इस सक्रिय आपंक में से थोड़े से हमने सूक्ष्म जीव निकाल लिए, थोड़े से निकाल लिए, मामूली से हमने निकाल लिए हैं, थोड़े से हमने सूक्ष्म जीव यहां से निकाल लिए हैं। ठीक है, अब ये जो थोड़े से निकाले हैं, जैसे पड़ोसी के घर में दही जमी हुई थी, उसमें से थोड़ी सी मात्रा में हम दही निक-, निकाल ली है, तो जो थोड़ी सी मात्रा में निकाली उसको मैं क्या बोलूंगा? इनोक्यूलम। अब सर ये क्यों निकाली, सारा क्यों नहीं निकाला? हमने ये थोड़ी सी मात्रा में इसलिए निकाले हैं ताकि, ताकि अब ध्यान से सुनना, ताकि वापस से जब और वाहित मल आएगा, प्राथमिक उपचार के बाद जब वो बाह्य स्राव जब आएगा वापस से सेकंड स्टेप में वापस से जब आएगा, इस वायवीय टैंक में जब डाला जाएगा, कौन से टैंक में डाला जाएगा? इस वायवीय टैंक में जब डाला जाएगा वापस से सेकंड टाइम वापस से जब डाला जाएगा, इधर देखो, वापस से जब डाला जाएगा यहां पर, जिसमें क्या होंगे? भर भर के, भर भर के, भर भर के क्या होंगे मेरे भाई? कार्बनिक पदार्थ होंगे, कार्बनिक पदार्थ होंगे, कार्बनिक पदार्थ होंगे, होंगे ना?
भाई वाहित मल आप लाए थे, आपने प्राथमिक उपचार कराया, आपने बाह्य स्राव बनाया, उस बाह्य स्राव को आप वायवीय टैंक में लाए, बाह्य स्राव को जब आप वायवीय टैंक में लाए थे तो आपने ऑक्सीजन दी, जो सूक्ष्म जीव थे उन्होंने जितने भी कार्बनिक पदार्थ थे खत्म कर दिए, सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ गई है, हमने वापस से क्या करा दिया, अवसादन करा दिया। ये नीचे सूक्ष्म जीव थे, कौन से वायवीय थे, इसमें से थोड़ी सी मात्रा में हमने वापस से बाहर निकाल लिया, निकाल लिया। क्यों निकाले? क्योंकि जब फिर से आएगा बाह्य स्राव, फिर से यहां पर, ये तो खत्म हो गया, हमने कर लिया, यहां से साफ कर दिया, यहां से सारा का सारा यहां निकाल दिया था। फिर से जब वापस से बाह्य स्राव डाला जाएगा तो हम ये जो थोड़ी सी मात्रा में जो वायवीय सूक्ष्म जीव थे ना, इनको यहां डाल देंगे। और इनको जब यहां पर डालेंगे, इनको जब यहां पर डालेंगे तो दिमाग लगाइए, सोच समझकर मुझे बताइए, इनको जब यहां पर डाला सूक्ष्म जीवों को, वायवीय सूक्ष्म जीवों को, और भरपूर मात्रा में आप ऑक्सीजन दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, ये वायवीय सूक्ष्म जीव फिर से कार्बनिक पदार्थ को तोड़ते जाएंगे, अपनी संख्या बढ़ाते जाएंगे, फिर वापस से यही, फिर थोड़ा सा निकाल लेंगे, फिर वापस से बाह्य स्राव आएगा। तो ये स्टेप पूरा प्रोसेस चलता जाएगा, नहीं चलता जाएगा। आप अपने घर पर दही बनाने के लिए बार बार पड़ोसी से लेते जा रहे हैं थोड़ी सी दही, फिर पड़ोसी से लेते जा रहे हैं, अगले दिन थोड़ी सी दही, फिर पड़ोसी से लेते जा रहे हैं थोड़ी सी दही, बस वही चीज है यहां पर, थोड़ा थोड़ा भाग लेते जा रहे हैं, वायवीय टैंक में डालते जा रहे हैं। ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया, चलो इनको हमने यूज में ले लिया। सर जो बच गए हैं उनका क्या करें? जो ये सक्रिय आपंक बच गए हैं, ये जो सक्रिय आपंक बच गए हैं, ये ये जो बच गए हैं भाई, इनको तो आपने यूज में ले लिया इनोक्यूलम की तरह, किसके लिए? निवेश द्रव्य की तरह यूज में ले लिया। जो बच गए हैं इनका क्या करें? अब इन बचे हुए को अगले पेज पर देखो, इन बचे हुओं को हम वापस से एक और टैंक में डालते हैं और इस टैंक का नाम है, याद रखना, अवायवीय आपंक संपाचित्र। वर्ड ना भूलिएगा, क्या? अवायवीय आपंक संपाचित्र बोलते हैं इसको, अवायवीय आपंक संपाचित्र बोलते हैं। अब सर जी ये क्या बला है? सर ये तो बड़ा भारी हो गया। अगर बारहवीं कक्षा में हल्का फुल्का भी पढ़ा होगा तो ये आराम से समझ में आ जाएगा, अगर नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं। तो कुल मिलाकर एक और टैंक है जिसका नाम है अवायवीय आपंक संपाचित्र, अवायवीय आपंक संपाचित्र। अब सर इसमें क्या करेंगे बेटा? यहां पर ये जो सक्रिय आपंक था ये क्या था सर? ये वायवीय जीवाणु थे। कौन से थे जरा सोचिए, ये कौन से जीवाणु थे, कौन से कवक थे, कौन से सूक्ष्म जीव थे? वायवीय थे ना, थे ना, यानी इनको ऑक्सीजन चाहिए होती है जिंदा रहने के लिए, वही थे ना। हमने इनको निकालकर यहां पर डाल दिया, हमने इनको निकालकर यहां पर डाल दिया।
किसको? सक्रिय आपंक को डाल दिया यहां पर, जिसमें सूक्ष्मजीव हैं। कौन से हैं? वायवीय। जिसमें कौन से सूक्ष्मजीव है मेरे भाई यहां पर? सर यहां पर ये जो सूक्ष्मजीव जो हैं ये वायवीय सूक्ष्मजीव थे, वायवीय सूक्ष्मजीव थे। मैंने कहा ठीक है, वायवीय सूक्ष्मजीव, इनको क्या चाहिए होती है? ऑक्सीजन चाहिए होती है। वायवीय सूक्ष्मजीव थे जिसको हमने सक्रिय आपंक बोला था। हाँ सर, सक्रिय आपंक बोला था, जी हाँ, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से सुनना। हम इस टैंक में ऑक्सीजन खत्म कर देते हैं। हमने इस टैंक में ऑक्सीजन खत्म कर दी। अब सर ऑक्सीजन अगर खत्म कर देंगे तो क्या होगा मेरे भाई? ये तो मर जाएंगे। मर गए, मर गए ये वायवीय, ये वायवीय थे ना सूक्ष्मजीव, ये तो मर गए क्योंकि ऑक्सीजन खत्म कर दी। अब क्या होएगा? डेड बॉडीज पड़ी है किसकी, किसकी डेड बॉडी पड़ी है सर? ये जो वायवीय सूक्ष्मजीव थे जो सक्रिय आपंक है, अब ये मृत हो चुके हैं, मर गए हैं। क्यों मर गए हैं? क्योंकि ऑक्सीजन खत्म हो गई है। अब जरा सोचिए, आप मुझे बताइएगा, आप जानते हैं सूक्ष्मजीव दो प्रकार के होते हैं, एक वो जो वायवीय होते हैं और एक वो जो अवायवीय होते हैं। क्या अवायवीय सूक्ष्मजीव नहीं होते जो बिना ऑक्सीजन के जिंदा रह सकते हैं? रह सकते हैं ना। अब दिमाग लगाएं, सोचिए यहां पर कौन से सूक्ष्मजीव काम करेंगे। अब अवायवीय सूक्ष्मजीव, सूक्ष्मजीव क्या हो जाएंगे? एक्टिवेट हो जाएंगे, सक्रिय हो जाएंगे, है ना। और मैं आपसे एक सिंपल सी बात पूछता हूं, दिमाग लगाना। एक भैंस मर गई है, एक भैंस मर गई है, मिट्टी में डाल दिया, उस भैंस की बॉडी का डीकंपोजिशन होता है, उस भैंस की बॉडी के शरीर का अपघटन होता है। कौन करते हैं? सूक्ष्मजीव करते हैं ना, वायवीय भी करते हैं, अवायवीय भी करते हैं। अब दिमाग लगाएं, ये क्या थी? ये डेड बॉडीज हैं। किसकी डेड बॉडीज हैं जरा सोचिए। ये जो वायवीय सूक्ष्मजीव थी उनकी डेड बॉडीज है। कैसे बन गई ये डेड बॉडीज? क्यों हो गई ये मृत? क्योंकि ऑक्सीजन खत्म कर दी, ऑक्सीजन खत्म कर दी, ये तो मृत हो गए हैं, ये डेड बॉडीज हैं। और कौन काम करेंगे? अवायवीय सूक्ष्मजीव। इनका अपघटन कर देंगे, इन मृत सूक्ष्मजीवों का क्या कर देंगे? ये अपघटन कर देंगे। और इनके अपघटन से, इनके अपघटन से क्या पैदा होएगी मेरे भाई? याद रखना, क्या पैदा होती है? गैसें पैदा होती है। क्या पैदा होती है? गैस पैदा होती है, जो कौन सी होती है? मीथेन। और वो जो गैस जो होती है वो क्या कहलाती है? बायोगैस कहलाती है, जैविक गैस कहलाती है। यही चीज यहां पर लिखी हुई है। देखो यहां जीवाणु की अन्य किस्में जो अवायवीय रूप से वृद्धि करते हैं वे आपंक में उपस्थित जीवाणु तथा कवक का पाचन कर देते हैं। जो, जो चीज बोली थी वही है कि जो अवायवीय जीवाणु जो होंगे, अवायवीय सूक्ष्मजीव होंगे, वो जो सक्रिय आपंक था ना, उसमें जो जीवाणु और जो कवक थे जो मर गए, उनका पाचन कर देंगे, उनको खत्म कर देंगे। पाचन के दौरान गैसों का मिश्रण निकलेगा, जिसमें से मुख्य कौन होएगा? मीथेन होएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड होएगी, कार्बन डाइऑक्साइड होएगी, लेकिन मेन कौन होता है? मीथेन होता है। और ये गैसें बायोगैस कहलाती है। बताइए, फाइनल सी बात, सिंपल सी बात है, हमने इन सूक्ष्म जीवों का भी उपचार कर दिया, ये जो था इनको भी हमने खत्म कर दिया। देखो कितना एक तीर से तीन चार निशाने लगा दिए हमने। हमने पानी भी साफ कर दिया, हमने बायोगैस भी बना दी, हमने पानी भी साफ कर दिया, हमने बायोगैस भी बना दी, और ये जो अपंक था इसको हम इनोकुलम की तरह बार बार यूज में भी लेते जा रहे हैं। इस तरीके से होता है क्या आपका उपचार। किसका उपचार मेरे भाई? ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट है, इसको आप देखिएगा यहां पर वही सारी चीजें इंग्लिश में लिखा हुआ है। प्राइमरी फ्लुएंट यानी प्राथमिक बाह्य स्राव, वायवीय टैंक में डालते हैं, फिर उसको हिलाते हैं जिससे कहीं ना कहीं फ्लॉक बनते हैं। फ्लॉक क्या था बेटा जी? ऊर्णक जो थे, वो जो आपके सूक्ष्म जीव जो थे, जो कवक और जो आपके जीवाणु जो थे, सक्रिय आपंक जो थे, जो ऊपर भर जाते हैं, ठीक है, वो बीओडी क्या हो गई है, खत्म हो गई है। फिर उसको वो जो सूक्ष्म जीवों का जो समूह जो था, सक्रिय आपंक जो था, जिसको हमने एक्टिवेटेड स्लज बोला था, उसको निकालकर हम किसमें डालते हैं, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर, इसको हम बोलते हैं क्या, अवायवीय आपंक संपाचित्र, जहां पर जो अवायवीय बैक्टीरिया, अवायवीय सूक्ष्म जीव है, उनका डाइजेशन कर देते, पाचन कर देते और बायोगैस बन जाती है। यह था आपका वाहित मल का उपचार। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो आ रहा है वो टॉपिक नहीं है अभी उसी के अंदर ये क्या, हमारे देश में भी दो प्लान चलाए गए हैं, एक है गंगा एक्शन प्लान और एक है यमुना एक्शन प्लान। ये याद रखना वाहित मलों के उपचार के लिए, गंगा का पानी खराब हो रहा है, यमुना का पानी बहुत ज्यादा खराब हो रहा है, तो उसके लिए एक प्लान चला गया है जिसका नाम है Ganga action plan, Yamuna action plan, जो कुल मिलाकर वाहित मल के उपचार के लिए चलाया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं बायोगैस के उत्पादन में सूक्ष्मजीव। वैसे तो ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया है कि कहीं ना कहीं बेटा जी इस तरीके से जैविक घर होते हैं, बायोगैस होते हैं। मेरे ननिहाल में भी इस तरीके के बायोगैस प्लांट थे, मेरे नानी के घर पर था इस तरीके का। पुराने जमाने में लोग बनाते थे इस तरीके, गोबर गैस घर जिसको बोलते हैं। अगर आप में से किसी ने देखा है तो अच्छी बात है, ये गोबर गैस होते हैं। ठीक है, करते क्या है मेरे भाई, कुल मिलाकर जो भी कूड़ा कचरा गाद वाद कुछ भी पत्तियां वत्तियां जो गिर जाती हैं, गोबर वोबर जो होता है, सब कुछ यहां पर डाल देते हैं और डालने के बाद ढक्कन से बंद कर देते हैं। ढक्कन से बंद करने के बाद जो अवायवीय जीवाणु जो होते हैं, जिनको हम मेथेनोजन बोलते हैं, कौन से? मेथेनोजन, अवायवीय जीवाणु। ये मेथेनोजन जो भी कार्बनिक पदार्थ होता है, सेल्यूलोज पदार्थ होता है, जो भी कार्बनिक पदार्थ होता है, उस सब का अपघटन कर देते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और मेनली कौन? मीथेन। मेनली कौन? मीथेन का निर्माण करते हैं। और वो मीथेन जब उत्पन्न होएगी, वो मीथेन यहां पर जब उत्पन्न होएगी, उसको हम बाहर निकाल लेंगे और उसको हम यूज में लेंगे हमारे सिलेंडर, हमारा सिलेंडर नहीं, हमारा जो स्टोव होता है ना उससे डायरेक्टली। जैसे मेरे ननिहाल में क्या था कि इस तरीके से एक बायोगैस हमारा जैविक घर था, या मैं बोलूंगा गोबर गैस घर था। गोबर गैस की इसलिए बोलते हैं क्योंकि गोबर वोबर डाल देते हैं, पत्तियां वत्तियां डाल देते हैं, कूड़ा कचरा सब कुछ डाल देते थे, ठीक है। फिर यहां पर इसको बंद कर देते थे। बंद करने के बाद में यहां पर जो मिथेनोजन जो होते हैं, मिथेनोजन कौन है? बैक्टीरिया है, ठीक है। ये मिथेनोजन अवायवीय श्वसन करते हैं और अंदर जो भी जो भी जो भी कूड़ा कचरा सब कुछ डाला गया उसका अपघटन करते हैं, जिससे गैसें बनती है, जिसमें मेन गैस होती है मीथेन गैस, जो ज्वलनशील होती है। उसको एक पाइप के द्वारा हमारी रसोई में, हमारे घर में ननियाल में रसोई में जोड़ दिया था स्टोव से। स्टोव ऑन करते थे, लाइटर जलाते थे, गैस जल जाती थी। जरा सोचिए, ये गैस जो है ये जैविक गैस है, ये बायोगैस होती है, ज्वलनशील होती है और इससे प्रदूषण नहीं होता है। जी हां, इससे कोई प्रदूषण नहीं होता है, ठीक है, भूलना जाइएगा। नेक्स्ट, अब ये जो भारत में ये जो बायोगैस प्लांट जो है, आजकल तो वैसे बहुत कम हो गए हैं, सीधा सिलेंडर विलेंडर यूज में लेने लगे। पहले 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 के जमाने में अगर मैं बात करूं, 15-20 साल पुरानी बात करूं, तो ज्यादा से ज्यादा लोग प्रोत्साहित करते थे अपने घरों में बायोगैस बनाने के लिए। मुख्य रूप से कौन? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान और खादी एवं ग्रामीण उद्योग। ये मेरे भाई याद रखना, ये नीट में प्रश्न पूछा गया है कि कौन से संस्थान है, कौन से आपके उद्योग है जिन्होंने प्रेरित किया, जिन्होंने मुख्य रूप से लोगों को जागरूक किया कि घरों में बायोगैस प्लांट बनाओ, जैविक घर बनाओ। तो ये थे IARI, Indian agriculture research institute, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, आईएआरआई बोलते हैं, IARI, Indian agriculture research institute. लिख दूं, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। इन्होंने प्रोत्साहित किया और साथ ही साथ खादी एवं ग्रामीण उद्योग जो है उनके प्रयासों से जैविक घरों को बहुत ज्यादा बड़े स्तर पर लोगों ने अपनाया था। लेकिन अब सीधी सी बात है, यहां पर जो बायोगैस, अब कब तक कूड़ा कचरा कहां से कब तक लेकर आए, है ना, तो इसलिए धीरे धीरे फिर सिलेंडर की तरफ हम चले गए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बेटा जी, जैव नियंत्रण कारक के रूप में सूक्ष्म जीवों की बात करते हैं। तो देखिए यहां पर कुछ ऐसे सूक्ष्म, जैसे ये आपको भृंग दिख रहा है, भृंग बीटल बोलते हैं इसको, ठीक है। ड्रैगन फ्लाई दिख रही है, ये आपने देखी होगी, इस तरीके से फ्लाइज होती हैं, छोटे पतंगे जिनको हम बोल देते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये इन कीड़ों को खा जाते हैं, मच्छर को खा जाते हैं, एफिड्स को खा जाते हैं इनको ये, ठीक है। अब जरा सोचिए, मच्छर हमारे लिए नुकसानदेही है कि लाभदायक है? नुकसानदेही है। ये ये एफिड्स जो होते हैं ये ये पेड़ों पे लग जाते हैं, ये आ, मैं बोलूंगा फसलों को खराब कर देते हैं। कौन? एफिड्स। तो जरा दिमाग लगाएं, मुझे इनसे बचना है तो क्या मैं करूं? या तो कीटनाशक का उपयोग करूं, क्या करूं? कीटनाशक का, पीड़कनाशक का, इंसेक्टिसाइड का, पेस्टिसाइड का, वीडीसाइड का करूंगा।
लेकिन उन इंसेक्टिसाइड, उन रसायनों का ना, उन रसायनों का उनका दुष्प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है। ये देखो बच्चे, सोचिए किसी की फसल है और फसल पर उसने इन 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 पेस्टिसाइड का उपयोग किया है, फसल पे से कीड़े तो हट गए, लेकिन उस फसल पर अगर ये रसायन रह गए और ये रसायन वाली फसल अगर किसी माता ने उपयोग में ले ली है जो गर्भवती है, उसके बच्चे कुछ ऐसे पैदा हो गए हैं, समझ रहे हैं? तो इन रसायनों का उपयोग हमें नहीं करना है। ये ये जो है इन रसायनों का उपयोग नहीं करना, क्योंकि इनका परिणाम बड़ा गंदा है, इनका दुष् दुष्प्रभाव होता है इनका। तो हमने क्या किया, हम सीधी बातें करते हैं, चले एक काम करते हैं कि कीड़े ही तो लग रहे थे ना, कीट ही तो लग रहे थे, एक काम करते हैं हम ना इनका इस्तेमाल कर देते हैं। कौन है ये? जीव ही तो है। तो हम जीवों का उपयोग कर रहे हैं। जैव नियंत्रण मतलब हम जीवों का उपयोग कर रहे हैं, ठीक है, जीवों का उपयोग कर रहे हैं इनको मारने के लिए। समझ में आ गया? तो वही लिखा हुआ है क्या कि बीटल, भृंग, पतंगे, ड्रैगन फ्लाई क्या कर देते हैं बेटा, मच्छरों से या एफिड से छुटकारा पाने के लिए लाभदायक होते हैं। हाँ होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ताकि हम रसायन पर डिपेंडेंट ना रहे, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर हम तो यहां पर सूक्ष्म जीवों की बात कर रहे हैं, ये तो सूक्ष्म जीव है नहीं, ये तो जस्ट एक ट्रेलर था ये समझाने के लिए कि भाई जैसे ये लोग, ये जीव इनको मार रहे थे, क्या हम सूक्ष्म जीवों का उपयोग नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। अब इस चैप्टर के बाद में, इस चैप्टर के बाद में आपको जो चैप्टर पढ़ाया जाएगा वो होएगा बहुत इंपॉर्टेंट, जैव प्रौद्योगिकी। कौन सा चैप्टर पढ़ाया जाएगा? जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी। वहां पर आप डिटेल में पढ़ेंगे बेसिलस थुरंजिएंसिस के बारे में, बीटी कपास के बारे में। मैं हल्की सी बात आपको बताता हूं, बेसिलस थुरंजिएंसिस एक सूक्ष्म जीव है, एक बैक्टीरिया है। कौन? बेसिलस थुरंजिएंसिस, ठीक है। और इस बैक्टीरिया से, इस बैक्टीरिया के अंदर एक जीन होता है जिसका नाम होता है क्राई जीन। ये क्राई वर्ड कहां से आया है? Cry word comes from English word crystal. Crystal का मतलब रवे। जैसे आपने ईसब गोल देखा, ईसब गोल, या आपने भाई अपने मोबाइल के ऊपर, वो आपका जो मोबाइल होता है, इस मोबाइल के ऊपर टेम्पर्ड ग्लास होता है, एक कभी टेम्पर्ड ग्लास जब टूटे ना तो उसमें देखना फाइबर निकलेंगे, फाइबर, उनको हम क्रिस्टल्स बोलते हैं, ठीक है। सो क्रिस्टल यानी रवे। सर क्रिस्टल जीन का मतलब, रुको, ये जीन आगे चलकर एक प्रोटीन बनाते हैं जिसका नाम होता है क्राई प्रोटीन। एक्चुअली ये क्राई वर्ड आया कहां से था? ये जो बेसिलस थुरंजिएंसिस जो होता है ना, बेसिलस थुरंजिएंसिस, ये एक प्रोटीन बनाता है और वो प्रोटीन के रवे होते हैं। रवों को हम क्या बोलते हैं? क्रिस्टल। इस वजह से उस प्रोटीन को हमने बोला क्रिस्टल प्रोटीन, शॉर्ट में बोला क्राई प्रोटीन। और जो जीन उत्तरदायी होएगा ये प्रोटीन बनाने के लिए, हमने उसको बोल दिया क्रिस्टल जीन यानी क्राई जीन। तो हमने कुल मिलाकर बोला कि इस जीवाणु से कहीं ना कहीं हमें क्या मिलते हैं? क्राई प्रोटीन मिलते हैं। सर इसका फायदा क्या है? देखिए ये क्राई प्रोटीन जब कीटों की, कीटों के अंदर जाते हैं, पर्टिकुलरली कहां पर जाते हैं बेटा जी, याद रखना उनकी आहार नलिका में जाते हैं। कहां पर जाते हैं, याद रखना उनकी आहार नलिका में, यानी पाचन नलिका में जब जाते हैं ये प्रोटीन, तो उनकी जो आंत होती है ना, उस आंतों में छेद कर देते हैं। क्या कर देते हैं? छेद। इनको कौन सा माध्यम चाहिए होता है? क्षारीय माध्यम चाहिए होता है। देखिए देखिए मैं हूं एक जीवाणु जिसका नाम है बेसिलस थुरिंजिएंसिस। मैं क्या उत्पन्न कर रहा हूं? एक प्रोटीन उत्पन्न कर रहा हूं। वो प्रोटीन क्रिस्टल के रूप में है, जिसको हमने क्रिस्टल प्रोटीन या क्राई प्रोटीन बोल दिया, ठीक है। अब मेरे ये प्रोटीन, मेरे जीवाणु, मैं जीवाणु, मेरे ये प्रोटीन अगर किसी कीट के अंदर जाएंगे तो कीट के अंदर जैसे ही क्षारीय माध्यम मिलेगा, क्या मिलेगा? क्षारीय माध्यम मिलेगा, तो उस क्षारीय माध्यम में ये सक्रिय हो जाते हैं और उस कीट के आहार नाल में छेद कर देते हैं। अब जरा सोचिए, किसी की आहार नाल में अगर छेद हो जाएंगे तो उसके अंदर जो भी है सब कुछ बाहर निकल आ जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा, वो कीट मर जाएगा। तो जरा सोचिए, क्या हमने सूक्ष्म जीव को यूज में लिया? बिल्कुल लिया। किसको मारने के लिए? कीटों को मारने के लिए। सिंपल सी बात थी। डन। नेक्स्ट, ट्राइकोडर्मा। बेटा ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था, ट्राइकोडर्मा एक कवक है और इस कवक को मुख्य रूप से जो पादप में जो रोग होते हैं उनके लिए जैव नियंत्रण के लिए यूज में लिया जाता है। इतनी बात बता रखी है हमारी बुक में, तो इतना ही याद रखना है, डिटेल में नहीं जाना है। हालांकि ये ट्राइकोडर्मा करता क्या है, ये मुख्य रूप से जो कॉटन बॉल वॉर्म होते हैं, अब आपको ये चीज समझ में नहीं आएगी, मुख्य रूप से जो कपास जो होता है उसके ऊपर जो कीड़े लगते हैं उनको बॉल वॉर्म बोलते हैं। उन बॉल वॉर्म की वृद्धि को रोकती है कौन? ये ट्राइकोडर्मा, ये कवक, ठीक है। तो ये जो कवक जो होती है ये रसायन निकालती है और वो रसायन कीटों की वृद्धि को रोकते हैं। क्या ये एक सूक्ष्म जीव है? हाँ। क्या ये सूक्ष्म जीव था? हाँ। तो हमने सूक्ष्म जीव का इस्तेमाल किया? हाँ। यहां पर किया? हाँ। एक और एक वायरस है जिसका नाम है बकुलो वायरस। कौन सा वायरस है? बकुलो वायरस, ठीक है। बकुलो वायरस ऐसे रोगजनक है जो कीटों तथा आर्थ्रोपोड्स पर हमला करते हैं, हम पर नहीं। जो आपके कीट होते हैं ना, इंसेक्ट्स होते हैं, उन पर अटैक करते हैं ये वायरस, जिनका नाम है बकुलो वायरस। अधिकांश बकुलो वायरस जो जैव वैज्ञानिक नियंत्रण कारक की तरह से किए जाते हैं वे न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रोसिस वायरस के अंतर्गत आते हैं। अब आप बोलेंगे सर ये वर्ड का मतलब क्या है? देखिए, ऐसे वायरस जिनको हम यूज में लेंगे, ऐसे वायरस जिनको हम यूज में लेंगे एज ए टूल, ऐसे यंत्र, ऐसे आ, मतलब एज ए कारक की तरह यूज में ले रहे हैं किसी चीज को नियंत्रित करने के लिए। फिर से सुनना, क्या ऐसे वायरस जो हम यूज में ले रहे हैं किसी चीज को नियंत्रित करने के लिए, ऐसे वायरसेस को बोला जाता है न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोसिस वायरस। अब पढ़ो इस लाइन को, क्या लिखा हुआ, अधिकांश बकुलो वायरस, ज्यादातर बकुलो वायरस जो जैव वैज्ञानिक नियंत्रण कारकों की तरह से उपयोग में लिए जाते हैं।
उपयोग में, उपयोग में लिए जाते हैं या किए जाते हैं, उन्हें हम न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस वायरस के अंतर्गत रखते हैं। यानी वो वायरस जो जैव नियंत्रण कारक की तरह, बायोकंट्रोल एजेंट की तरह यूज में लिए जाएंगे, उनको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस वायरस। ये विषाणु प्रजाति विशेषकर संकरे स्पेक्ट्रम कीटनाशीय उपचारों के लिए अति उत्तम माने जाते हैं। यानी कुल मिलाकर बेटा ये वायरस कीटनाशी होते हैं। देखो सीधे सीधे शब्दों में बोलो, कीटनाशक होते हैं, इंसेक्टिसाइड होते हैं, कीट होते हैं, उन कीटों को मारने के लिए, उन कीटों के अंदर रोग पैदा कर दे। आप ये मुझे बताएं, क्या वायरस से रोग होता है? होता है ना। आपके अंदर अगर वायरस जाते तो रोग होता है ना। क्या सभी वायरस से होता है? नहीं, कुछ ऐसे होते हैं जो रोग नहीं करते हैं। जैसे ये हमारे अंदर जाएगा, हमारे अंदर रोग नहीं करेगा, लेकिन ये जब कीटों के अंदर जाएगा तो उनमें रोग करेगा, तो कीट मर जाएंगे, नहीं मर जाएंगे। तो हमने इनको यूज में ले लिया कीटों को मारने के लिए, खत्म खल्लास, ये लो। तो वायरस को हमने यूज में लिया है जैव नियंत्रण कारक के रूप में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा। जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीव, जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीवों की बात कर रहे हैं। तो देखिए यहां पर उर्वरक का मतलब फर्टिलिटी, उपजाऊ क्षमता। क्या सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके हम मृदा की सूक्ष्म, क्या सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके हम मृदा की उपजाऊ क्षमता को बढ़ा सकते हैं? बिल्कुल बढ़ा सकते हैं। राइजोबियम, कितने बच्चों ने नाम सुना है जरा सोचिए। राइजोबियम एक बैक्टीरिया है, एजोटोबैक्टर एक बैक्टीरिया है, एजोस्पाइरलम एक बैक्टीरिया है। ये बैक्टीरिया है, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। ये, ये क्या है? ये सारे के सारे सर, ये सारे के सारे जीवाणु हैं, और ये सारे के सारे जीवाणु क्या करते हैं? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण का मतलब कि जो वातावरण में जो नाइट्रोजन है, जो सीधा एक प्लांट उपयोग में नहीं ले पाता है, तो उस वातावरणीय नाइट्रोजन को बदलते हैं हम किसमें? अमोनिया में। किसमें बदलते हैं? अमोनिया में। किसको? वातावरणीय नाइट्रोजन को, यहां लिख देता हूं वातावरणीय नाइट्रोजन को, वातावरणीय नाइट्रोजन को हम बदलते हैं अमोनिया में। इस प्रक्रिया को बोलते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण। ये कराते हैं आपके कुछ जीवाणु, और जिनमें से उदाहरण आपने, अरे ये तो नाइन टेंथ क्लास से सुना होगा, राइजोबियम लेग्यूम पादपों की जड़ों में होता है, गांठों में होता है, होता है ना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। सुना है कि नहीं सुना? एजोटोबैक्टर भी करता है, एजोस्पाइरिलम भी करता है। ठीक है, सो कुल मिलाकर अगर हम देखें, एक मृदा है जिसमें नाइट्रोजन नहीं है पर्याप्त मात्रा में, अमोनिया नहीं है। सोचिए एक मृदा, मृदा से ही तो लेते हैं ना पेड़ नाइट्रोजन, भाई मृदा से ही तो नाइट्रोजन लेंगे ना पेड़। अब जरा सोचिए मृदा में अगर अमोनिया नहीं है और ये सूक्ष्म जीव अगर वातावरणीय नाइट्रोजन को अमोनिया में बदल दे तो अमोनिया उपलब्ध नहीं हो जाएगी पेड़ों को, मृदा की उपजाऊ क्षमता नहीं बढ़ जाएगी? बढ़ जाएगी ना, खत्म। तो कौन कर रहे हैं बेटा जी? ये आपके जीवाणु करते हैं, कवक करते हैं और साइनोबैक्टीरिया यानी नील हरित शैवाल करते हैं। सबसे पहले यहां पर जीवाणु की बात कर रखी है, कौन से जीवाणु की? राइजोबियम की, जो सहजीवी संबंध दिखाता है किसके साथ में? पादपों के साथ में। ये वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, बदलता है उसको किसमें? अमोनिया में, जिससे पोषक पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है किसमें? मृदा में। और कहीं ना कहीं सीधी सी बात है, उर्वरता बढ़ गई है किसकी? मृदा की। तो हम किसको स्प्रे करेंगे? जरा सोचिए, मैं अपने पादपों में, मेरी फसल है किसकी? लेग्यूम पादपों की फसल है, ठीक है, दालों की है, मटर की है, ये लेग्यूम पादप होते हैं। इनमें मैंने स्प्रे कर दिया, इनमें मैंने डाल दिया कौन सा सूक्ष्म जीव? राइजोबियम। मिलता तो है और डाल दिया, ज्यादा से ज्यादा नाइट्रोजन उपलब्ध करा देगा अमोनिया के रूप में, किसमें? मृदा में, उपजाऊ क्षमता बढ़ जाएगी, खत्म। इसके साथ साथ एजोस्पाइरिलम और एजोटोबैक्टर जो होते हैं ये भी मृदा में होते हैं। ऐसे तो कई सारे होते हैं, एजोस्पाइरिलम होता है, एजोटोबैक्टर होते हैं, बेजरनिक्स होते हैं, क्लोस्ट्रीडियम होते हैं, कई सारे प्रकार के आपके क्या होते हैं, जीवाणु होते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, जिसमें से तीन हमारे यहां पर उदाहरण बता रखे थे। कौन कौन सा? राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम, यही बता रखे हमारे एनसीईआरटी में इस चैप्टर में। ग्यारहवीं कक्षा में जब जाएंगे तो वहां पर खनिज पोषण चैप्टर है, वहां पर और आपको उदाहरण सुनने को मिलेंगे। अभी सिर्फ तीन, राइजोबियम, एजोस्पाइरिलम और एजोटोबैक्टर, ये याद रखने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं माइकोराइजा की। सर ये माइकोराइजा क्या होता है? जो पादप होते हैं उनकी जड़ों से कवक संबंध बनाती है सहजीवी, उसको हम बोलते हैं माइकोराइजा। कि ये पादप है, उस पादप की ये जड़ें हैं, उन जड़ों के आसपास जो कवक जो होंगी ये आकर रुकने लग जाती है। इस कवक जो है यहां पर इन पादपों की कवक, इन पादपों की जड़ों के साथ में कौन जुड़ जाती है बेटा? कवक जुड़ जाती है। और ये जो संरचना होती है इसको हम क्या बोलते हैं? माइकोराइजा। और इस माइकोराइजा में क्या था? सहजीवी संबंध था। सहजीवी संबंध यानी ऐसा संबंध जिसमें दो जीव एक दूसरे की फायदा करते हैं, एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं, सहजीवी संबंध होता है। अब सर यहां पर कवक क्या फायदा पहुंचा रही है? कवक जो है मृदा से फास्फोरस और जल को लेकर पादपों में देगी और बदले में पादप क्या करेंगे? पोषण देंगे। किसको? कवकों को रहने के लिए जगह देंगे। दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचाते जाएंगे। तो जरा सोचिए, क्या माइकोराइजा कवक और पादपों की मूल के बीच में जो सहजीवी संबंध था, क्या ये कवक फायदा नहीं पहुंचा रही है? क्या ये फास्फोरस नहीं ला रही है? मृदा से फास्फोरस को अवशोषित करके पेड़ को दे रही है। जरा सोचिए, मृदा में अगर बहुत सारी कवक होएगी तो मृदा की उपजाऊ क्षमता नहीं बढ़ जाएगी? बढ़ जाएगी ना। खत्म, खल्लास, इतनी सी बात थी। आखिरी साइनोबैक्टीरिया, बेटा जी ये भी सूक्ष्म जीव होते हैं, ये भी नील हरित शैवाल होते हैं। और ये नील हरित शैवाल जैसे नॉस्टॉक, एनाबीना, ऑसिलेटोरिया, एक और होता है ऑलोसिरा। तो नॉस्टॉक, एनाबीना ये तो भूलना मत, ये तो बिल्कुल हर बच्चा याद रहता है, जीव जबान पर होता है। नॉस्टॉक, एनाबीना, ऑसिलेटोरिया, ऑलोसिरा ये क्या होते हैं? आपके नील हरित शैवाल होते हैं। ये भी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। ये भी वायुमंडलीय नाइट्रोजन का क्या करते हैं? स्थिरीकरण करते हैं। ये भी जैव उर्वरक के रूप में उपयोग में लिए जाते हैं और ये भी मृदा में कार्बनिक पदार्थ को बढ़ाते हैं, जिससे उर्वरता बढ़ जाती है। ये था बेटा जी आपका कुल मिलाकर आपका चैप्टर। चैप्टर हुआ है समाप्त, मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। एक बार पूरा रिवाइज करिएगा सारी की सारी चीजों को। अभी समय हुआ है आपके क्विज का। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता हुआ फर्स्ट। ये रहा पहला प्रश्न। गोबर गैस में कौन सी गैस मुख्यतः होती है? मुख्यतः पूछा है, मुख्यतः मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या ये सभी। मुख्यतः पूछा है, मैं बार बार जोर इस पर दे रहा हूं, शायद आप आंसर लगा पाएंगे। अब मुख्यतः मेनली कौन सी गैस होती है, जल्दी से आंसर लगाइएगा। मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या ये सभी। कर लिया बच्चों। दूसरा प्रश्न आता हुआ, छनन मल का कौन सा उपचार है? यानी वो छानने वाली जो प्रक्रिया थी वो कौन से उपचार के अंतर्गत सम्मिलित होती है? प्राथमिक उपचार, द्वितीय उपचार, तृतीय उपचार या समुचित उपचार। कौन से उपचार के अंतर्गत हमने वाहित मल में छानने की प्रक्रिया को यूज में लिया था, छाना था कुल मिलाकर हमने कौन से उपचार में किया था ये हम लोगों ने? और आज का आखिरी तीसरा प्रश्न, जैव उर्वरक के रूप में उपयोग नहीं होता है। पहला ऑप्शन बैक्टीरिया, दूसरा वायरस, तीसरा साइनोबैक्टीरिया, चौथा माइकोराइजा। जैव उर्वरक पूछा है, जैव उर्वरक के रूप में किसका उपयोग नहीं होता यह पूछा है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से क्लिक करिएगा, जल्दी से लगाइएगा आंसर। चलिए जी, समय हुआ समाप्त। आइए डिस्कस करते हैं बेटा। यहां पर पहला प्रश्न था, गोबर गैस में कौन सी गैस मुख्यतः मेनली, देखिए कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, मीथेन भी होती है, हाइड्रोजन भी होती है, तीनों होती है, लेकिन मेनली सत्तर परसेंट कौन होती है? मीथेन होती है। सो आंसर इज मीथेन. दूसरा प्रश्न, छनन मल का कौन सा उपचार है? यार कर ये छानने की प्रक्रिया हमने कब करी थी? हमने कहीं ना कहीं जो कूड़ा करकट आया था उसको छाना था, किसमें? प्राथमिक उपचार में। सिंपल सा आंसर, किसमें छाना था? प्राथमिक उपचार में। तीसरा, जैव उर्वरक। अब देखिए जैव उर्वरक, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था जैव उर्वरक क्या थे सर? जीवाणु थे, मैंने कहा बैक्टीरिया थे, बिल्कुल थे, राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरलम थे ना। साइनोबैक्टीरिया थे, नॉस्टॉक, एनाबिना, ऑसिलेटोरिया थे। माइकोराइजा कवक थी ना, थी ना। वायरस थोड़ी ना थे, वायरस थोड़ी ना थे।
ये तो जैव नियंत्रण कारक के रूप में उपयोग आए थे, जैसे बकुलो वायरस, जैव नियंत्रण कारक, यहां पे जैव उर्वरक पूछा है, so answer is virus. Virus जैव उर्वरक नहीं होते हैं, ठीक है। सो आंसर क्या हो जाएगा? बी वायरस। ये था आज का क्विज। अब नेक्स्ट लेक्चर में आप पढ़ेंगे अगला अध्याय जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम, ये आप पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते रहेंगे बच्चों। ओके जी, बाय बाय, टेक केयर।